नमस्कार दोस्तों, अभिवादन स्वीकार करें लोकेश त्रिपाठी की तरफ से। और आइए चलते हैं अपने बारहवीं की उसी NCERT को में जिसको हम पढ़ रहे थे, और आज बारी है चैप्टर 6 की। चैप्टर 6 का नाम है खुली अर्थव्यवस्था तथा समष्टि अर्थशास्त्र। आपकी बेसिक Economy के लिए चैप्टर बड़ा महत्वपूर्ण है। Economy के कई शब्द आपको समझने को मिलेंगे, कई कॉन्सेप्ट आपको समझने को मिलेंगे, तो बड़े गौर से पढ़िएगा, बड़े ध्यान से पढ़िएगा। एक बात और, शुरू में ही पिछली क्लास के कमेंट करके कच-, कई बच्चों ने पूछा था क्लास के बाद, और एक मौलिक सा सवाल ये था, बच्चों का सवाल ये था कि सर क्या जो आप पढ़ा रहे हैं हम इसके पीडीएफ का इस्तेमाल करें या जो मूल NCERT है उसके पीडीएफ का इस्तेमाल करें, यानी उस किताब का इस्तेमाल करें। ये सवाल था। तो इसका जवाब है, जब मूल NCERT को, को ही, ही इस्तेमाल करना है तो फिर हम NCERT क्यों पढ़ा रहे हैं। दरअसल NCERT में गागर में सागर भरा हुआ है, बड़ी बड़ी बातें बड़े छोटे दायरे में समेट करके लिख दी गई हैं। इससे NCERT कहीं कहीं जटिल हो जाती है। बहुत बड़े बड़े लोगों ने लिखा है, अधिक चीजें देने के चक्कर में NCERT कहीं कहीं जटिल हो जाती है। हमने क्या किया है, उस जटिल NCERT को सरल NCERT में तब्दील किया है, पहली बात ये। लेकिन बगैर कॉन्सेप्ट से छेड़छाड़ किए उसे सरल में तब्दील किया है, पहली बात ये। दूसरी बात ये हमने ये किया है कि हमने NCERT को यूपीएससी के नजरिए से देखा है। NCERT 11वीं 12वीं के बच्चे के लिए लिखी गई है, न कि यूपीएससी की तैयारी करने वालों के लिए लिखी गई है। लेकिन सिलेबस में इतनी समानता है कि सवाल सीधे आते हैं। हमने क्या किया है, यूपीएससी के नजरिए से NCERT को पढ़ा है और उ-, जितनी बातें NCERT में है उन्हीं को आपके लिए, आपके एग्जाम के नजरिए से एक करीने से सजाया है। हमने छेड़छाड़ नहीं की है, सजाया है एक सीक्वेंस में यूपीएससी के नजरिए से। जहां जहां जरूरत पड़ी है हम थोड़ी बाहर की भी चीजें लेकर के आए हैं, और जहां जहां जरूरत पड़ी है जो चीजें गैर प्रासंगिक थी हमने उसे छोड़ा भी है। कुल मिला जुला करके NCERT को एक पैकेज के रूप में तैयार किया है ताकि क्लास देख लें, इसके पीडीएफ को देख लें, तो आपकी NCERT जो आप पढ़ते तो 10-12 घंटे में एक चैप्टर तैयार होते, वो एक घंटे में तैयार हो जाए, उसको आसानी से समझ लें ताकि आपका समय बचे, आपकी ऊर्जा बचे और आपका आउटपुट अधिक निकले। इसी को स्मार्ट स्टडीज कहते हैं। तो जब सब कुछ हमने कर दिया है तो पुनः आप क्यों करेंगे? इसलिए आपके सवालों का जवाब ये है कि हम NCERT पढ़ा रहे हैं, NCERT में जो पीडीएफ देते हैं उसी पीडीएफ का इस्तेमाल कीजिए। कोशिश ये कीजिए जो पीडीएफ हम आपको देते हैं इसको एक बार हाथ से लिख लीजिए। आप लोग इसको क्या कीजिए, एक बार हाथ से लिख लीजिए, कॉपी बना लीजिए, बारहवीं की NCERT के एक एक चैप्टर को हाथ से लिख लीजिए। हाथ से सिर्फ लिखने को इसलिए कहते हैं ताकि एक बार समझे हैं, देखे हैं, पढ़े हैं, एक बार और हाथ से लिख लेंगे तो हंड्रेड परसेंट याद हो जाएगा। और किसी को बिना लिखे भी याद हो जाता है तो कोई ज़रूरत नहीं है। अन्य विषयों पर ध्यान दीजिए, अन्य चीज़ें पढ़िए, आंसर राइटिंग इत्यादि कीजिए। तो आपकी शंकाओं का समाधान मैंने कर दिया। मैं उम्मीद करता हूं ये NCERT आपको बड़ी लाभ दे रही होगी, आप में कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा होगा, आपको लग रहा होगा कि हम एक अच्छी तैयारी की ओर जा रहे हैं। बस एक दो चैप्टर बाद हम टेक्स्ट बुक शुरू ही करने वाले हैं, किताबों का अध्ययन शुरू ही करने वाले हैं। परेशान मत होइएगा, अब किताबों का अध्ययन करेंगे तो बहुत मजा आने वाला है। और संपूर्ण Economy आपको इसी किताबों के अध्ययन की सीरीज में हम आपको तैयार करा देंगे एकदम जबरदस्त तरीके से। किसी भी एग्जाम में आपको Economy से कोई दिक्कत नहीं होगी, ये भरोसा हमारा कीजिए। आश्वस्त रहिए, आप सिर्फ श्रम करने को तैयार रहिए, आपसे ज्यादा श्रम हम आप पर कर रहे हैं। तो आइए बात की शुरुआत करते हैं। तो चैप्टर का नाम है खुली अर्थव्यवस्था और समष्टि अर्थशास्त्र। दो शब्द मिल रहे हैं, खुली अर्थव्यवस्था क्या और समष्टि अर्थशास्त्र। समष्टि अर्थशास्त्र क्या है याद कीजिए, हमने जब यह किताब शुरू की थी तो एक चैप्टर पढ़ाया था परिचय, और उस परिचय में ही बताया था कि समष्टि अर्थशास्त्र क्या है, समष्टि अर्थव्यवस्था क्या है, Open Economy क्या है, खुली अर्थव्यवस्था क्या है। इस पर हमने ग्यारहवीं की NCERT में बात की थी, लेकिन आज थोड़ी सी और बात कर रहे हैं, बस इस शब्द को समझा रहे हैं। तो जब हम खुली अर्थव्यवस्था की बात करते हैं तो थोड़ी सी एक बात समझिएगा। सवाल उठा है कि क्या है खुली अर्थव्यवस्था, अर्थात किस Economy को खुली Economy कहते हैं, Open Economy कहते हैं, खुली अर्थव्यवस्था कहते हैं। NCERT खुद ब खुद इसका जवाब देती है। वो कहती है कि खुली अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो विभिन्न माध्यमों द्वारा अन्य देशों से अंतर व्यवहार कर सकती है। <coughs> यूं कहिए कि Open Economy एक ऐसी Economy है, खुली अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जो दुनिया के सभी देशों से आर्थिक व्यवहार रखती है, आर्थिक संबंध रखती है। अब आर्थिक व्यवहार और आर्थिक संबंध रखने के लिए वो कई माध्यमों का प्रयोग करती है। इन माध्यमों को हम समझाएंगे। यानी कुल मिलाजुला करके हम कह सकते हैं कि खुली अर्थव्यवस्था में एक देश की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था से जुड़ी होती है। एक देश की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था से जुड़ी होती है। हम बार बार जब उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों का जिक्र करते हैं तो हम कहते हैं ना कि उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों के बाद इंडिया की Economy Open Economy में तब्दील हो गई। तो हुआ क्या था उन्नीस सौ इक्यानवे की आर्थिक सुधारों में? तो उन्नीस सौ इक्यानवे के आर्थिक सुधारों में यही तो किया गया था कि इंडियन Economy जो एक क्लोज्ड Economy थी, बंद अर्थव्यवस्था थी, यानी दुनिया के अन्य अर्थव्यवस्थाओं से संबंध रखने पर जो प्रतिबंध लगे थे उन सभी प्रतिबंधों को समाप्त कर दिया और भारत की अर्थव्यवस्था पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था से जुड़ गई। यहां खुली अर्थव्यवस्था में हम भारत की अर्थव्यवस्था का उदाहरण ले रहे हैं। आज तकरीबन दुनिया की अधिकतम से अधिकतम 90% अर्थव्यवस्थाएं खुली अर्थव्यवस्थाएं ही हैं। आज दुनिया की तकरीबन लगभग सभी अर्थव्यवस्थाएं, कुछ देशों को छोड़ दिया जाए, जैसे नॉर्थ कोरिया वो दुनिया की अर्थव्यवस्था से नहीं जुड़ा है, कुछ अपवादों को छोड़ दिया जाए तो मैक्सिमम अर्थव्यवस्थाएं खुली अर्थव्यवस्थाएं हैं। अपने भारत की अर्थव्यवस्था ही खुली अर्थव्यवस्था है। अब हमने एक शब्द उठाया था कि खुली अर्थव्यवस्था विभिन्न माध्यमों से दुनिया की शेष अर्थव्यवस्था से जुड़ती है। तो भाई देखते हैं किन किन तरीकों से जुड़ती है, वे माध्यम क्या क्या हैं। तो जिन जिन तरीकों से जुड़ती है, जिन जिन माध्यमों से जुड़ती है, वे तीन होते हैं। पहला निर्गत बाजार, पहला निर्गत बाजार, यानी एक देश की अर्थव्यवस्था पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था से जिन जिन तरीकों से जुड़ती है उनमें पहला तरीका होता है निर्गत बाजार। अब निर्गत बाजार का मतलब क्या होता है? निर्गत बाजार का मतलब होता है कि किसी भी देश की अर्थव्यवस्था अन्य देशों से वस्तुओं और सेवाओं में व्यापार कर सकती है, इसे कहते हैं निर्गत बाजार, ओपन मार्केट। अर्थात मान लीजिए, मैं एग्जांपल देख समझाता हूं, यह अपने इंडिया की अर्थव्यवस्था है, इंडिया की अर्थव्यवस्था है, तो इंडिया की अर्थव्यवस्था दुनिया के पूरे के पूरे, पूरी दुनिया, पूरी दुनिया, अब इसमें कोई भी देश शामिल हो सकता है, पूरी दुनिया से वस्तुओं और सेवाएं, वस्तुओं प्लस सेवाएं, इन दोनों का व्यापार कर सकती है। यानी पूरी दुनिया में इंडिया या तो अपनी वस्तुओं और सेवाएं ले जाकर के क्या सकता है, बेच सकता है, या पूरी दुनिया से इंडिया वस्तुएं और सेवाएं खरीद सकता है। अर्थात भारत के लोग भी, भारत के उद्योगपति, भारत की कंपनियां, भारत के सरकार, भारत के व्यापारी पूरी दुनिया में कहीं भी जा सकते हैं और अपनी वस्तुएं बेच सकते हैं, अपनी सेवाएं बेच सकते हैं। गूगल के सीईओ बन सकते हैं। जब कोई भारतीय गूगल का सीईओ बनता है तो क्या करता है, अपनी सेवाएं ही तो बेच रहा है। भारत का आदमी विदेशों में जाकर करके डॉक्टर बन रहा है, इंजीनियर बन रहा है, साइंटिस्ट बन रहा है, श्रमिक बन रहा है, तो क्या कर रहा है, अपनी सेवाएं बेच सकता है, बेच रहा है। भारत के कपड़े, जूते, अनाज, कॉस्मेटिक्स विदेशों में जाकर के बिक रहे हैं, तो क्या बिक रही है, वस्तुएं बिक रही हैं। इसी प्रकार दुनिया की भी विभिन्न देशों की कारें, विभिन्न देशों के कॉस्मेटिक्स, विभिन्न देशों की दवाइयां, विभिन्न देशों की मशीनरी भारत में आकर के बिक रही हैं। विभिन्न देशों के डॉक्टर, इंजीनियर भारत में आकर के अपनी सेवाएं दे रहे हैं तो क्या कर रहे हैं? सेवाओं का व्यापार कर रहे हैं। इसी को कहते हैं निर्गत बाजार, Open Economy. यानी खुली अर्थव्यवस्था में एक देश, अगर हम भारत का उदाहरण लें, भारत खुली अर्थव्यवस्था का देश है, तो खुली अर्थव्यवस्था में Open Economy में एक देश पूरी दुनिया से निर्गत बाजारों के माध्यम से जुड़ा होता है। अर्थात एक देश पूरी दुनिया के किसी भी देश, किसी भी अर्थव्यवस्था से अपनी वस्तुओं और सेवाओं की खरीद फरोख्त कर सकता है, अपनी वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार कर सकता है। समझ में आ रही है बात? तो इसे कहते हैं निर्गत बाजार। दूसरी बात होती है तो एक तो खुली अर्थव्यवस्था में कोई देश दुनिया में निर्गत बाजारों के माध्यम से जुड़ता है, दूसरा होता है वित्तीय बाजार। आप कहोगे वित्तीय बाजार क्या होते हैं? तो याद रखना, बाजार सिर्फ वस्तुओं और सेवाओं का ही नहीं होता है, वित्तीय संपत्तियों का भी एक बाजार होता है, वित्तीय संपत्तियों का भी व्यापार होता है। वित्तीय संपत्तियां मतलब मुद्रा। आप अमेरिकन डॉलर खरीद रहे हैं तो आप क्या खरीद रहे हैं? वित्तीय संपत्तियां खरीद रहे हैं। कोई अमेरिका में बैठा हुआ व्यक्ति भारतीय रुपया खरीद रहा है तो भारत की वित्तीय संपत्तियां खरीद रहा है। कोई ब्रिटेन का आदमी इंडियन के, इंडिया के शेयर मार्केट में निवेश कर रहा है, भारतीय शेयर खरीद रहा है, भारतीय कंपनियों के, टाटा और महिंद्रा के शेयर खरीद रहा है। ब्रिटेन में बैठा है, लंदन में बैठा है, भारतीय कंपनियों के शेयर खरीद रहा है। तो शेयर क्या है? वित्तीय संपत्तियां हैं। भारत का कोई आदमी जाकर के बीएमडब्ल्यू कंपनी का शेयर खरीद रहा है जर्मनी के स्टॉक एक्सचेंज में, लोग खरीदते हैं, यानी भारतीय जर्मनी की वित्तीय संपत्तियां खरीद रहा है। आप अपने देश में बैठ करके दूसरे देशों का बॉन्ड्स खरीद रहे हैं तो आप दूसरे देशों की वित्तीय संपत्तियां खरीद, संपत्तियां खरीद रहे हैं। दूसरे देशों के लोग आपके देश के बॉन्ड्स खरीद रहे हैं, चाहे कॉर्पोरेट बॉन्ड खरीद रहे हैं, चाहे गवर्नमेंट बॉन्ड खरीद रहे हैं, वो वित्तीय संपत्ति आपके देश के खरीद रहे हैं। वैसे विदेशी लोग आकर के भारत की सरकारी प्रतिभूतियों में निवेश कर रहे हैं, स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीद रहे हैं। या हमारे देश के लोग, ढेर सारे लोग इन्हीं चीज का व्यापार करते हैं, अमेरिका में जाकर के वहां अमेरिकी सरकार की सरकारी प्रतिभूतियां खरीद रहे हैं तो वहां निवेश कर रहे हैं। इसे कहते हैं वित्तीय बाजार। खुली अर्थव्यवस्था में वित्तीय बाजारों के लेन देन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। अर्थात खुली अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि खुली अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि एक अर्थव्यवस्था दूसरे देशों से वित्तीय संपत्तियां खरीदती है, बेचती है, बेचती है। <coughs> दुनिया भर में लोग घूमते रहते हैं, अनेक देशों के लोग, और वित्तीय संपत्तियां खरीदते रहते हैं। वो उस देश में जाकर के जमीन नहीं खरीदेंगे, होटल नहीं खरीदेंगे, सोना चांदी नहीं खरीदेंगे, क्या खरीदेंगे? बॉन्ड्स खरीदेंगे, शेयर खरीदेंगे, सिक्योरिटीज खरीदेंगे।
और जब कोई देश अपने बाजारों को, यानी अपने देश के फाइनेंशियल मार्केट को दूसरे देशों के लिए खोल देता है और साथ साथ वह जाकर के दूसरे देश के फाइनेंशियल मार्केट में भी संपत्तियां खरीदने लगता है, फाइनेंशियल एसेट्स खरीदने लगता है, तो उसे कहते हैं वित्तीय बाजार सुधार हो गए हैं और वित्तीय बाजारों के माध्यम से वह देश पूरी दुनिया से जुड़ गया है। तो वित्तीय बाजार की हम बात करें तो हम कह सकते हैं कि वित्तीय बाजारों के माध्यम से भी एक अर्थव्यवस्था दूसरे अर्थव्यवस्था से, अशेष विश्व की अर्थव्यवस्था से जुड़ती है। इसके तहत एक अर्थव्यवस्था दूसरे देशों से वित्तीय संपत्तियां खरीदती भी है और बेचती है। दूसरे शब्दों में कहें तो हम कह सकते हैं कि वित्तीय बाजारों को दूसरे देशों के लिए खोल दिया जाता है। वित्तीय बाजारों को दूसरे देश के लिए क्या कर दिया जाता है? खोल दिया जाता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या आर्थिक सुधारों में क्या किया गया? भारत ने अपने फाइनेंशियल मार्केट को दूसरे देशों के लिए खोल दिया। अब जब दूसरे देशों के लिए खोल दिया तो दूसरे देशों के लिए खोलने का मतलब दूसरे देश के लोग आपके देश में आकर के आपकी वित्तीय संपत्तियां खरीदेंगे और आपके देश के लोग दूसरे देशों में जाकर के वहां की वित्तीय संपत्तियां खरीदेंगे। इस प्रकार वित्तीय बाजारों के माध्यम से एक देश की अर्थव्यवस्था दूसरे देश की अर्थव्यवस्था से जुड़ जाती है। दूसरा यह होता है। तीसरा होता है श्रम बाजार। इस तीसरे माध्यम से भी एक देश की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था से जुड़ती है। समझना, यानी हम कह सकते हैं कि आप कहोगे कि श्रम बाजारों के माध्यम से कैसे जुड़ती है, तो श्रम बाजार का मतलब होता है जब कोई देश श्रम बाजार को ओपन करता है तो इसका मतलब होता है कि वह दुनिया की किसी भी फर्म को, फर्म मतलब कंपनी, दुनिया की किसी भी फर्म को यह छूट देते, देता है कि दुनिया की कोई भी फर्म यह चयन कर सके कि उत्पादन को कहां किया जाए, उत्पादन को कहां किया जाए। यानी अमेरिका की कोई भी कंपनी स्वतंत्र है कि वह दुनिया के किस देश में अपना कंपनी स्थापित करे। भारत की भी कोई कंपनी स्वतंत्र है कि वह दुनिया के किस देश में अपनी कंपनी स्थापित कर सके, कोई रोक टोक नहीं है। साथ ही साथ इस श्रम बाजार में दूसरी शर्त यह होती है कि श्रमिक यह चयन कर सकते हैं कि श्रम कहां किया जाए। भारत का कोई श्रमिक अगर अमेरिका में काम करना चाहता है और वहां उसकी नौकरी लग गई है, भारत सरकार नहीं रोक सकती है। भारत के तमाम लोग विदेशों में काम करते हैं। इसे कहते हैं श्रम बाजार का के माध्यम से एक देश की अर्थव्यवस्था का दूसरे देश की अर्थव्यवस्था से जुड़ना। अर्थात बात निकल करके कुल मिला जुला करके ये आई कि खुली अर्थव्यवस्था, जिसे हम कहते हैं खुली अर्थव्यवस्था, वो और कुछ नहीं है बल्कि सीधी सीधी बात है, जब किसी भी देश की अर्थव्यवस्था या किसी देश की Economy है, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था जब शेष विश्व, यह मान लीजिए विश्व की अर्थव्यवस्था है, विश्व अर्थव्यवस्था है, विश्व अर्थव्यवस्था है, जब किसी भी देश की अर्थव्यवस्था इस विश्व अर्थव्यवस्था के साथ जुड़ जाती है, जुड़ जाती है। जब किसी भी देश की अर्थव्यवस्था विश्व अर्थव्यवस्था के साथ जुड़ जाती है तो वह अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था कहलाती है। समझ लो, एक देश की अर्थव्यवस्था जब पूरे विश्व की अर्थव्यवस्था से जुड़ जाती है तो वह अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था कहलाती है। यह जुड़ा जो जुड़ती है वह तीन तरीकों से जुड़ती है। एक निर्गत बाजार के माध्यम से, एक निर्गत बाजार के माध्यम से, दूसरा वित्तीय बाजार के माध्यम से, वित्तीय बाजार के माध्यम से, और तीसरा श्रम बाजार के माध्यम से, तीसरा श्रम बाजार के माध्यम से। दोहरा लीजिए, निर्गत बाजार मतलब किसी भी देश की अर्थव्यवस्था वस्तुओं, ठीक, प्लस सेवाओं की खरीद फरोख्त या खरीद बिक्री दुनिया के किसी भी देश के साथ कर सकती है। वित्तीय बाजार का मतलब किसी भी देश की अर्थव्यवस्था वित्तीय संपत्तियों की खरीद फरोख्त। वित्तीय संपत्तियों में क्या आता, क्या क्या आता है यह बता देता हूं। फाइनेंशियल एसेट्स, वित्तीय संपत्तियां, वित्तीय संपत्तियां, वित्तीय संपत्तियां। तो वित्तीय संपत्तियां में आता है मुद्रा। जैसे मान लो भारत का कोई व्यक्ति रुपया रखा है, वो अमेरिकन डॉलर खरीद रहा है, तो अमेरिका की क्या खरीद रहा है? वित्तीय संपत्तियां खरीद रहा है। अमेरिका का कोई व्यक्ति डॉलर रखा हो, भारत का रुपया खरीद रहा है, तो क्या खरीद रहा है? वित्तीय संपत्तियां खरीद रहा है। आप, आप कहोगे भाई अमेरिका का व्यक्ति डॉलर रखेगा भारतीय रुपया क्यों खरीदेगा? जैसे मान लो मैं बताता हूं, आप अमेरिका घूमने जाओ, तो जब आप अमेरिका या यूरोप अमेरिका घूमने जाओगे तो वहां खरीदारी करोगे ना भाई, होटल का बिल चुकाओगे, ऑटो टैक्सी का किराया दोगे ना, तो रुपया तो वहां चलेगा नहीं। तो होता क्या है कि जो कोई पर्यटक अमेरिका घूमने जाएगा, एयरपोर्ट पर जो उतरेगा, एयरपोर्ट पर सेंटर होते हैं जहां मुद्रा की अदली बदली की जाती है, वो रुपया देगा और जो अंतर्राष्ट्रीय मूल्य चल रहा होगा डॉलर ले लेगा। तो वहां डॉलर लेके होटल का बिल चुकाएगा, टैक्सी करेगा, घूमेगा, खाए फिरेगा, रुपया यानी भारतीय ने क्या किया, रुपया खरीदा, सॉरी रुपया बेचा और डॉलर खरीदा। वैसे अमेरिका वाले आते हैं घूमने के लिए इंडिया में, अमेरिका वाले आते हैं घूमने के लिए इंडिया में, तो जो एयरपोर्ट पर उतरते हैं एयरपोर्ट पर ही डॉलर देकर के रुपया ले लेते हैं, यानी डॉलर बेच के रुपया खरीद लेते हैं। <coughs> ऑटो वाले को अगर टैक्सी करके इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से चांदनी चौक आएंगे तो कोई सामान खरीदेंगे डॉलर थोड़ा देंगे लेंगे, रुपया देंगे लेंगे। तो ऐसे मुद्रा की खरीद फरोख्त होती है। ये तो हमने टूरिस्ट के एग्जाम्पल से बताया। निवेश के भी मामलों में यही होता है। कोई अमेरिकन कंपनी भारत में उद्योग लगाने आ रही है तो उद्योग लगाएगी तो मशीन खरीदेगी, मजदूरों को मजदूरी देगी, बिजली बिल का भुगतान खरीदेगी, जमीन खरीदेगी, ईंट खरीदेगी, सीमेंट खरीदेगी, सारा सिस्टम बनाएगी। तो भुगतान किसमें करेगी? रुपए में ही करेगी। तो कंपनी जो भारत में निवेश करने आएगी, आरबीआई के पास जाएगी, कहेगी हम एक हजार करोड़ लेकर के आए हैं, डॉलर लेकर के आए हैं, सौ करोड़ का, सौ करोड़ डॉलर ले लीजिए या एक हजार करोड़ का डॉलर ले लीजिए, इसके बदले जो भी रुपया बनता है हमें दे दीजिए। तो जितना डॉलर लेकर आएगी रुपया दे ले लिया, यानी डॉलर बेच के रुपया खरीद लिया। अब वही कंपनी भारत में व्यापार करेगी, फायदा कमाएगी, तो जब अपने देश जाएगी तो यहाँ का रुपया थोड़ा ले जाएगी। फिर वो आरबीआई के पास जाएगी, कहेगी देखिए ना हमने आपके देश से इतना रुपया कमाया है, अब इतना रुपया लीजिए, इसके बदले हमें डॉलर दीजिए, हम चल रहे हैं। तो इसीलिए मुद्रा की खरीद फरोख्त की जाती है। मान लीजिए कोई भारतीय, हम अमेरिका और भारत का एग्जाम्पल ले रहे हैं, हर देश के साथ यही होता है। मान लीजिए, चलिए एग्जाम्पल बदलते हैं। मान लीजिए कोई भारतीय जाता है और कहता है लंदन में एक, लंदन के स्टॉक एक्सचेंज में चलेंगे और, और ब्रिटेन की कंपनियों का शेयर खरीदेंगे। चलते हैं हम ब्रिट अंग्रेजों की एक कंपनी ही खरीद लेते हैं। टाटा गए, जगुआर खरीद लिए। जगुआर किसकी है? ब्रिटेन की है। किसने खरीदा? टाटा को। तो जब टाटा जी गए होंगे जगुआर खरीदने के लिए तो यहां से तो आरबीआई के पास गए होंगे, कहेंगे रुपया है हमको पाउंड दीजिए, और पाउंड ले सकते उसकी जगुआर खरीद लेते हैं। तो उन्होंने रुपया दिया, पाउंड खरीद, पाउंड मिला। वैसे ही कोई ब्रिटेन का आदमी आएगा इंडिया में कोई कंपनी खरीदने तो क्या करेगा? वो पाउंड या डॉलर कुछ भी लेकर के आएगा, उसके बदले यहां से रुपया ले लेगा। कई लोग शेयर मार्केट में व्यापार करते हैं, तो जब कोई अमेरिकन या यूरोपियन या ऑस्ट्रेलियन किसी देश का इंडियन शेयर मार्केट में किसी कंपनी का शेयर खरीदता है तो रुपये में खरीदता है, तो वह पहले अपनी मुद्रा को तब्दील करता है फिर शेयर खरीदता है। वैसे भारतीय व्यापारी भी दुनिया भर की कंपनियों के शेयर खरीदते हैं, तो जिस देश की कंपनी का शेयर खरीदते हैं उस देश में की मुद्रा में अपनी रुपये को तब्दील करते हैं। यानी जो मुद्रा की खरीद फरोख्त होती है वह भी वित्तीय संपत्तियां ही होती हैं, वह भी वित्तीय संपत्तियों की खरीद फरोख्त में ही आती है। वैसे उसी प्रकार से जिन कंपनियों के शेयर खरीदे जाते हैं पूरी दुनिया भर में, यह भी वित्तीय संपत्तियों में आती है। आपने शेयर खरीदा है, यह वित्तीय संपत्तियां हैं। आपने किसी भी देश का बॉन्ड खरीदा है, चाहे सरकारी बॉन्ड खरीदा है, जब टेक्स्ट बुक समझाएंगे तो बताएंगे बॉन्ड क्या होता है, सिक्योरिटीज क्या होती है, प्रतिभूतियां क्या होती है, कॉर्पोरेट बॉन्ड क्या होते हैं, गवर्नमेंट बॉन्ड क्या होते हैं, बहुत विस्तार से बताएंगे। आपने किसी देश के सरकार की सरकारी प्रतिभूतियां खरीदी है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज खरीदी है, तो ये भी किसमें आता है? ये भी वित्तीय संपत्तियों में ही आता है।
समझिएगा इस बात को। यह भी किसमें आता है? यह भी वित्तीय संपत्तियों में ही आता है। तो वित्तीय संपत्तियाँ की खरीद फरोख्त जिन बाजारों में होती है उसे वित्तीय बाजार कहते हैं। तो वित्तीय बाजारों के माध्यम से जुड़ती है। श्रम बाजार का मतलब समझ ही गए, जब एक अर्थव्यवस्था खुली अर्थव्यवस्था में तब्दील होती है तो अपने सर श्रम बाजार में रिफॉर्म करती है, श्रम बाजारों का सुधार करती है, श्रम बाजार को खोल देती है। अर्थात अर्थव्यवस्था ही छूट दे देती है कि दुनिया की कोई भी कंपनी हमारे यहाँ आकर के अपनी कंपनी स्थापित कर सकती है, या हमारे देश की कंपनी दुनिया में कहीं भी जाकर के कंपनी स्थापित कर सकती है। हमारे देश के लेबर दुनिया में कहीं भी काम करने जा सकते हैं, या हमारे देश की कोई फर्म दुनिया के किसी भी कोने के लेबर को अपने यहाँ नौकरी पर रख सकती है। इसे श्रम बाजार का सुधार करते कहते हैं। और इन्हीं तीनों माध्यम से अर्थव्यवस्थाएँ खुली अर्थव्यवस्थाओं में तब्दील होती है। जो तीनों सुधार कहती करती है वही Open Economy होती है। समझ में आ गई बात? यहां तक कोई दिक्कत? तो यह है खुली अर्थव्यवस्था। अब आते हैं इस टॉपिक में, बड़ी मजेदार चीज है, अदायगी संतुलन। शब्द है अदायगी संतुलन। अब इस पर चर्चा करते हैं। यह प्रीलिम्स एग्जामों के लिए बड़ा महत्वपूर्ण होता है। इसमें छोटे-छोटे शब्द आएंगे जो शब्द अक्सर परेशान करते हैं, आज के बाद परेशान नहीं करेंगे। इन शब्दों को समझ लीजिए। अदायगी संतुलन शब्द है अदायगी संतुलन। इस अदायगी संतुलन को NCERT ने अदायगी संतुलन शब्द इस्तेमाल किया है, पुराना शब्द इस्तेमाल किया है। वर्तमान में इसे हम जोर शोर से भुगतान संतुलन कहते हैं। अंग्रेजी में इसे बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं, BOP, balance of payment कहते हैं। यानी आज इसे क्या कहते हैं? इसी अदायगी संतुलन को भुगतान संतुलन कहते हैं। तो जहां जहां अदायगी संतुलन शब्द मिले इसका मतलब भुग-, बात भुगतान संतुलन की हो रही है, बैलेंस ऑफ पेमेंट की हो रही है, बीओपी की हो रही है। तो कहोगे क्या है भाई? देखो, भुगतान संतुलन में कहा जाता है किसी एक देश का शेष विश्व के साथ, यहां देश हम अपना इंडिया लेते हैं, हमारे देश से महान देश कौन है, और जो बचा खुची महानता है वो आप लोग बना ही देंगे। यानी अगर कहीं हम कमजोर हैं तो आने वाली पीढ़ियां हमारे सामने है, आप बनाइएगा। तो मान लीजिए ये इंडिया है, इंडिया है, ठीक, यह एक देश हो गया, और यह मान लीजिए पूरी दुनिया है, शेष इसी में आ गया, पूरा विश्व आ गया, पूरी दुनिया है। अब पूरी दुनिया अंततः गोल ही तो है, ठीक, इसी पूरी दुनिया का एक हिस्सा भारत भी है, ठीक, समझ में आ गई बात नहीं? हम तो यहाँ Economy समझाने के लिए ऐसे बना दे रहे हैं। तो ये देश की अर्थव्यवस्था है, यह, यह है इंडिया की अर्थव्यवस्था, और यह है शेष विश्व की अर्थव्यवस्था, शेष विश्व की अर्थव्यवस्था। अब इस शेष विश्व, विश्व में सारा देश आ गया, जितने देश हैं, और ये इंडिया अपना अलग है। अब देखें, भुगतान संतुलन की परिभाषा बता रहा हूं। कहा जाता है, इंडिया का उदाहरण लेकर समझाता हूं, या जो इंडिया की अर्थव्यवस्था है शेष विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ लेन देन करती है, लेन देन करती है। लेन देन मतलब खरीदती भी है, बेचती भी है, लेन देन करती है, ठीक। अब कहा जाता है कि लेन देन का एक निश्चित समावधि का विवरण निकालते हैं, यानी हम कह सकते हैं कि इंडिया की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ एक निश्चित समय में, एक निश्चित समय में, अब यह निश्चित समय एक वर्ष का भी हो सकता है, दो वर्ष का भी हो सकता है, ठीक। मान लीजिए या दो वर्ष मान लीजिए, तो हम कह सकते हैं कि इंडिया की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ एक निश्चित समय में जो भी लेन देन करती है, इस लेन देन का एक विवरण होता है, हिसाब किताब होता है, बही खाता होता है। भारत की अर्थव्यवस्था ने, सपोज दैट भारत की अर्थव्यवस्था ने एक निश्चित समय में पूरी दुनिया के साथ जो भी लेन देन किया, मान लीजिए हम वो निश्चित समय एक साल मान लिए, तो हम कह सकते हैं भारत की अर्थव्यवस्था ने एक साल में दुनिया के साथ जो भी लेन देन किया उसका विवरण तो सरकार रखेगी, डॉक्यूमेंट तो सरकार रखेगी, बही खाता तो सरकार बनाएगी। इसी विवरण को बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं, भुगतान संतुलन कहते हैं, भुगतान संतुलन कहते हैं, अदायगी संतुलन कहते हैं। समझना बात को।
यानी किसी देश की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की किसी देश की, अब हम परिभाषा निकालते हैं, यह पूरी दुनिया में एक ही परिभाषा मान्य होती है, किसी देश की अर्थव्यवस्था, हमने तो समझाने के लिए इंडिया माना, ठीक, हम कह सकते हैं किसी भी देश की अर्थव्यवस्था शेष विश्व की अर्थव्यवस्था के साथ एक निश्चित समय में, एक पर्टिकुलर टाइम में हिसाब किताब रखना और पर्टिकुलर टाइम रखना चाहिए, एक निश्चित समय में जो भी लेन देन करती है उस लेन देन के विवरण को हम बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं, भुगतान संतुलन कहते हैं। ठीक, परिभाषा देख लीजिए। तो परिभाषा में भी यही बात लिखी जा रही है कि किसी भी देश के निवासियों, देश के निवासियों मतलब देश की अर्थव्यवस्था और शेष विश्व के बीच, शेष विश्व के बीच एक निश्चित समावधि के भीतर के समस्त लेन देन के विवरण को भुगतान संतुलन कहते हैं। वही बात हो गई। <coughs> देश की अर्थव्यवस्था कहिए या देश के निवासी कहिए, हर देश का अपना हिसाब किताब का विवरण होता है। भारत का भी अपना पिछले वित्तीय वर्ष का हिसाब किताब का विवरण होता है, अमेरिका का भी होता है, ब्रिटेन का भी होता है, फ्रांस का भी होता है। उस हिसाब किताब में क्या लिखा जाएगा कि हमने दुनिया के साथ क्या लिया, क्या दिया, यानी क्या खरीदा, क्या बेचा, उसी को क्या कहते हैं? भुगतान संतुलन कहते हैं। उसी को हम भुगतान संतुलन कहते हैं, उसी को अदायगी संतुलन कहते हैं, उसी के वो बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। समझ में आ रही है ना बात? यानी कोई देश की अर्थव्यवस्था एक निश्चित समावधि में, कोई एक साल मानता है, कोई दो साल का आंकड़ा निकालता है, तो इस निश्चित समाधि में शेष विश्व के साथ जो भी लेन देन की रहती है उसका जो विवरण होता है, हिसाब किताब होता है, उसे ही बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। समझ में आ गई बात? उसे ही बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। अब जो लेन देन का विवरण है तो उसे विभिन्न प्रकार के खातों में लिखा जाता है, इसलिए कहा जाता है उसको शुद्ध हिंदी में बही खाता। बही खाता का नाम सुने हुए ना? तो जो लेन देन का विवरण है उस विवरण को दो खातों में किया जाता है, दो प्रकार के अकाउंट बना करके उस लेन देन का विवरण बनाया जाता है। एक को कहते हैं चालू खाता और दूसरे को कहते हैं पूंजीगत खाता। यानी जो ये बीओपी है, जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, जो भुगतान संतुलन है, ये क्या है? विवरण है। विवरण है किसका? तो लेन देन का, लेन देन का, आयात निर्यात का, यही तो है। तो जाहिर सी बात है, जब बैलेंस ऑफ पेमेंट विवरण है किसका, तो लेन देन का, तो इसके लिए अकाउंट बनाए जाते होंगे, तो या दो खातों में किया जाता है, दो अकाउंट इसके बना लिए जाते हैं। तो बैलेंस ऑफ पेमेंट का हिसाब किताब दो अकाउंट में रखा जाता है। एक को कहते हैं चालू खाता करेंट अकाउंट। एक को कहते हैं चालू खाता करेंट अकाउंट और दूसरे को कहते हैं पूंजीगत खाता कैपिटल अकाउंट। पूंजीगत खाता या कैपिटल अकाउंट, यानी बैलेंस ऑफ पेमेंट का विवरण दो खातों में रखा जाता है, चालू खाता और पूंजीगत खाता। अब एक एक को समझ लें तो बैलेंस ऑफ पेमेंट समझ लेंगे। तो अब थोड़ा हम चालू खाता समझते हैं, फिर पूंजीगत खाता समझते हैं। तो देखो, चालू खाता और पूंजीगत खाता की बात करते हैं तो पहले हम चालू खाते की बात करते हैं। जितने भी प्रकार का व्यापार है ना, वो सब चालू खाते में रखा जाता है। अब व्यापार क्या है? व्यापार दो ही चीजों का होता है, वस्तुओं का व्यापार, सेवाओं का व्यापार। अब व्यापार में यहां आयात निर्यात दोनों शामिल है। तो चालू खाते में तीन चीजों का हिसाब किताब रखा जाता है, एक वस्तुओं में व्यापार का, दूसरा सेवाओं में व्यापार का, और तीसरा अंतरण भुगतान का, ट्रांसफर पेमेंट का। तीनों को समझाते हैं। वस्तुओं का व्यापार मतलब अरे सीधे सीधे वस्तुओं का निर्यात, हमने कितनी वस्तुएं बेची हैं। सेवाओं का व्यापार मतलब सॉरी वस्तुओं का व्यापार मतलब वस्तुओं का निर्यात और वस्तुओं का आयात, कितनी वस्तुएं बेची हैं, कितनी वस्तुएं खरीदी हैं। समझ में आ गई बात ना? ठीक। उसी प्रकार तो करे चालू खाते में एक तो बनाए देखा जाता है कि वस्तुओं का व्यापार देश ने कितना किया है। वस्तुओं का व्यापार मतलब वस्तुओं का निर्यात, वस्तुओं का आयात, कितनी वस्तुएं बेची हैं, कितनी वस्तुएं खरीदी। साथ साथ दूसरा जो हिसाब किताब रखा जाता है वो सेवाओं में व्यापार का। तो सेवाओं में व्यापार मतलब सेवाओं का आयात और निर्यात। तो सेवाओं का आयात और निर्यात का मतलब क्या है कि सेवाओं से कितना पैसा हमने कमाया है और सेवाओं के लिए कितना पैसा हमने बाहर भेजा है। जैसे सेवाओं मतलब जहाज रानी, जहाज रानी का मतलब यह है कि भारत का एग्जाम्पल लेते हैं, भारत विदेशों को सामान बेचता भी है, खरीदता भी है। तो जो विदेशों को मान लीजिए पेट्रोलियम भारत खरीद रहा है, सऊदी अरब से पेट्रोलियम खरीद रहा है, तो वो पेट्रोलियम आता इंडिया कैसे है? तो बड़े बड़े कंटेनर से, बड़े बड़े तेल के टैंकर से आता है, पानी की जहाजों से। तो जो जहाजें आती हैं वो मान लीजिए अमेरिका की हो, अधिकतम जहाजें अमेरिकन ही हैं, यानी भारत पेट्रोलियम खरीदता है तो जो पेट्रोल भर करके लाता है वो अमेरिकी जहाजों के माध्यम से लाता है। पानी की बड़ी बड़ी जहाजें होती हैं, ऑयल टैंकर उसमें होते हैं, उसी से तेल लाता है। तो तेल का पैसा उसने किसको दिया? सऊदी अरब को दिया, तो वह तो वस्तुओं के आयात में आ जाएगा। लेकिन जो जहाज का किराया दिया है वह किसमें आ जाएगा? वह सेवाओं के में आ जाएगा। किसके लिए? सेवाओं के लिए पैसा दिया है तो सेवाओं के आयात में आ जाएगा, यानी सेवाएं खरीदी है। मान लीजिए जहाज से पेट्रोलियम ला रहा है तो जहाज रानी से पैसा दिया है।
तो क्या हो जाएगा, वो सेवाओं के आयात में हो जाएगा। अब मान लीजिए कोई भारतीय कंपनी है और सपोज दैट जापान ने ऑस्ट्रेलिया से कुछ खरीदा, जापान ने ऑस्ट्रेलिया से कुछ खरीदा और जब माल की ढुलाई हुई तो न उसमें ऑस्ट्रेलिया भारतीय जहाजों से हुई, भारत के किसी व्यापारी की जहाज को किराए पर जापानियों ने ले लिया, ऑस्ट्रेलिया से अपना माल मंगवा लिया, तो जापानी उस जहाज का किराया किसे देंगे? भारतीय कंपनी को, क्योंकि भारतीय कंपनी की जहाज है। तो जब भारतीय कंपनी को किराया देंगे तो वो किराया आखिर किसके खाते में आ रहा? भारत देश में ही तो आ रहा अंतः। तो भारत क्या कहेगा कि हमने सेवाओं का के निर्यात से पैसा कमा लिया। उसी प्रकार बैंकिंग है, आपके देश में ढेर सारे विदेशी बैंक हैं, वो पैसा कमा रहे हैं। भारत के भी ढेर सारे बैंक विदेशों में हैं। बीमा है, ढेर सारी विदेशी कंपनियां भारत में हैं, भारतीय भी कम, बीमा कंपनियां विदेशों में हैं। तो विदेशी कंपनियां भारत से जब पैसा कमा करके चली जा रही हैं <coughs> तो भारत कह रहा है कि बीया हमने बीमा सर्विस का क्या किया, आयात किया, लेकिन भारतीय कंपनियां विदेशों में जाकर के पैसा कमा के आ रही हैं, तो भारत कह रहा है कि हमने निर्यात किया, यानी हमारी कंपनी ने सेवा विदेशों में बेची तो हमें पैसा मिला। उसी प्रकार टूरिज्म है, सॉफ्टवेयर है, टूरिज्म पर्यटन किसमें आता है? सेवाओं के आयात निर्यात में आता है। टूरिज्म है, पूरी की पूरी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री है, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर की इंडस्ट्री है, ये सब किसमें आता है? सेवाओं में आता है। मनोरंजन है, सिनेमा है, ये सब किसमें आता है? सेवाओं में आता है। चिकित्सा है, ये सारी चीजें क्या आती हैं? सेवाओं में आती हैं। तो मुख्य रूप से वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार होता है। एक छोटा सा हिस्सा जिसे हम कहते हैं अंतरण भुगतान, बहुत वैल्यू इसकी नहीं होती है, लेकिन फिर भी ठीक, इसे सेवाओं के व्यापार में ही रखा जाता है, लेकिन कभी-कभी इसे अलग से भी दिखाया जाता है। ठीक, जो अंतरण भुगतान है वो सेवाओं के व्यापार में ही रखा जाता है, चालू खाते में ही रखा जाता है, लेकिन इसको अलग से मद में दिखा दिया जाता है, जिसे अंतरण भुगतान कहते हैं। ठीक, हिस्सा है वो सेवाओं के व्यापार का ही। अंतरण भुगतान में क्या होता है, जो सबसे बड़ा पैसा आता है वो प्रेषित धन। आप कहोगे प्रेषित धन क्या है? भारत के ढेर सारे कर्मचारी विदेशों में काम करते हैं, डॉक्टर इंजीनियर हैं, ढेर सारे मजदूर हैं खाड़ी देशों में काम करते हैं। आप लोग देखते होंगे दुबई है, कुवैत है, सऊदी अरब है, ईरान है, इंडोनेशिया है, बैंकॉक है। तो भारत का कोई भी निवेशी, कोई भी नागरिक जो विदेशों में कोई भी काम कर रहा है और वहां से पैसा जो उसको तनख्वाह मिलती है उसका एक बड़ा हिस्सा अपने देश भेजता है, तो वहां से जो वो पैसा भेजता है उसे हम प्रेषित धन कहते हैं। ठीक, यह भी सेवाओं में व्यापार का ही हिस्सा है।
सेवाओं में व्यापार का ही हिस्सा है। तो उसे हम क्या कहते हैं? प्रेषित धन कहते हैं। यानी जो कर्मचारी अपनी सैलरी भेजता है, कोई भी मजदूर भी है वो अपनी तनख्वाह भारत भेज दे रहा है, दुबई में काम कर रहा है, चाहे फेसबुक का बहुत बड़ा कोई अधिकारी है, सीईओ है, वह तनख्वाह पा रहा है, इंडिया कुछ हिस्सा भेज रहा है, तो उसे किसमें माना जाएगा? प्रेषित धन में माना जाएगा। उसी प्रकार विदेशों से ढेर सारे देश में उपहार आते हैं, गिफ्ट आते हैं, सरकारें भी देती हैं और विदेशी लोग भी अपने यहाँ के लोगों को गिफ्ट इत्यादि भेजते हैं, उसको भी अंतरण भुगतान में ही माना जाता है। और ढेर सारे किस्म के अनुदान भी देशों को मिलते हैं, कभी विश्व बैंक द्वारा अनुदान मिल गया, कभी किसी देश द्वारा अनुदान मिल गया, तो अनुदान को भी अंतरण भुगतान में रखा जाता है। ये भी सेवाओं में व्यापार का ही हिस्सा है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो ये चालू खाता है, जो ये चालू खाता है, जो ये करंट, इसको थोड़ा देखना तो, वस्तुओं का आयात, इसको मैं लिख दे रहा हूं, वस्तुओं का आयात, ठीक। अर्थात जो ये चालू खाता है, समझना बात को, ये जो चालू खाता है, ये जो चालू खाता है मोटे तौर पर जिसे हम करंट अकाउंट भी कहते हैं, यह जो मोटे तौर पर दो भागों में होता है, मोटे तौर पर दो भागों में होता है। एक वस्तुओं का व्यापार, वस्तुओं का व्यापार, और एक होता है सेवाओं का व्यापार, सेवाओं का व्यापार, ठीक। इस वस्तुओं के व्यापार को हम दृश्य मदों का व्यापार भी कहते हैं, दृश्य मदों से लिखते हैं। इस वस्तुओं के व्यापार को हम दृश्य मदों का व्यापार भी कहते हैं, दृश्य मदों का व्यापार भी कहते हैं। लिखा मिल जाएगा आप लोगों को दृश्य मदों का व्यापार, तो कंफ्यूज नहीं होना, इन शब्दों से डरना नहीं है। इन वस्तुओं के व्यापार को ही <coughs> मैं इसलिए बता दे रहा हूं कि कंफ्यूजन ना हो, इन वस्तुओं के व्यापार को ही दृश्य मदों का व्यापार भी कहते हैं। यानी दृश्य मदों का व्यापार मतलब वे वस्तुएं जो दिख रही हैं, छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, जूता चप्पल कपड़ा हथियार कॉस्मेटिक्स, ये सब वस्तुओं के व्यापार को। इस सेवाओं के व्यापार को हम अदृश्य मदों का व्यापार भी कह सकते हैं, अदृश्य मदों का व्यापार भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? अदृश्य मदों का व्यापार भी कह सकते हैं। यानी यहां उन वस्तुओं का व्यापार होता है जिससे पैसा तो मिलता है, ठोस रूप से कोई वस्तु नहीं मिलती है। अरे भैया, जहाज से अपने सामान ढुलाया है, जहाज थोड़े ले ली है। कोई विदेशी आया है, टूरिज्म करके गया है, तो आपकी वस्तुएं आपके पहाड़ नदी को देख के गया, लेके नहीं गया है। आप हॉलीवुड का कोई सिनेमा खरीद करके देख लेते हैं तो आप सिनेमा देख रहे हैं और इसके लिए पेमेंट कर रहे हैं हॉलीवुड को, वो पैसा बाहर जा रहा है। इसीलिए वस्तुओं के व्यापार को दृश्य मदों का भी व्यापार कहते हैं और अदृश्य सेवाओं के व्यापार को अदृश्य मदों का व्यापार भी कहते हैं। इस दृश्य मदों के व्यापार अर्थात वस्तुओं के व्यापार को एक और चीज भी कहते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड भी कहते हैं, बीओटी भी कहते हैं। और इस सेवाओं के व्यापार या अदृश्य मदों के व्यापार को बैलेंस ऑफ इनविजुअल भी कहते हैं, बीओआई भी कहते हैं। ठीक, समझना, इसे बीओटी भी कहते हैं और बीओ, इसे अदृश्य मदों को बीओआई भी कहते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि चालू खाता, जो हमारा चालू खाता है वह दो प्रकार से बना है, एक बीओटी और एक बीओआई। समझ में आ रही बात में? चालू खाता दो से बना है, एक बीओटी और एक बीओआई। अब इसको हमने पहले इसलिए समझा दिया क्योंकि इसकी जरूरत यहां पड़ेगी। तो चालू खाते की बात हम करें तो हम कह सकते हैं कि चालू खाता मतलब व्यापार, वस्तुओं का व्यापार चाहे सेवाओं का व्यापार। अर्थात चालू खाते में यही दोनों बने हैं कि वस्तुओं का व्यापार और सेवाओं का व्यापार। तो एक शब्द आता है चालू खाता संतुलन, एक शब्द आता है चालू खाता संतुलन, कि चालू खाता संतुलन है कि नहीं है। करंट अकाउंट, ठीक, ये करंट अकाउंट डेफिसिट है, गलत लिखा गया कि कर, चालू खाता करंट अकाउंट संतुलित है कि नहीं है। अच्छा, आपको कह दिया जाए कि देश का करंट अकाउंट संतुलित है, इसका मतलब, अरे भैया अगर हम करंट अकाउंट की बात करें, चालू खाता की बात करें, चालू खाता की बात करें, तो हम यही तो कह रहे हैं कि चालू खाता मतलब बीओटी बैलेंस ऑफ ट्रेड यानी वस्तुओं का व्यापार, और दूसरा बीओआई यानी सेवाओं का व्यापार, यही तो है ना। तो बस बीओटी और बीओआई यानी आयात भी है और निर्यात भी है, आयात भी है और निर्यात भी है। यहां भी आयात भी है और निर्यात भी है।
अब मान लो हिसाब किताब लगाया जाए और कहा जाए कि इस चालू खाते में हिस आयात यहां है और यहां है, निर्यात यहां है और यहां है। कहा जाए कि टोटल चालू खाते में चाहे वस्तुओं का आयात हो चाहे निर्यात हो, दोनों बराबर हो। यानी किसी देश ने अगर वस्तुओं का निर्यात भी किया है, निर्यात किया है मान लीजिए सौ रुपए का भारत ने, और वस्तुओं का आयात भी किया है, वस्तुओं का आयात भी किया है सौ रुपये का ही, तो हम कहेंगे कि उसका चालू खाता क्या है? संतुलित है। क्या है? संतुलित है। तो जब हम कहेंगे कि चालू खाता संतुलन में, इसका मतलब क्या है कि अगर चालू खाता संतुलन में है तो इसका मतलब है जो वस्तुओं और सेवाओं का व्यापार हो रहा है, तो वस्तुओं और सेवाओं के व्यापार में क्या होता है? आयात और निर्यात होता है। तो जितने का हम आयात कर रहे हैं उतने का निर्यात कर रहे हैं, अर्थात जितने का बेच रहे हैं उतने का ही खरीद रहे हैं, तो हम कह सकते हैं कि हमारा चालू खाता क्या है? संतुलन में है। तो हम कह सकते हैं कि चालू खाता संतुलन का मतलब होता है चालू खाते में संतुलन तब होता है जब चालू खाते में जितनी भी प्राप्तियां होती हैं, यानी जितना भी पैसा आता है, पैसा आता है, तो पैसा आएगा कहां से? निर्यात से। ठीक, वह सारी की सारी प्राप्तियां भुगतानों के बराबर होती हैं। भुगतान मतलब पेमेंट। तो पेमेंट कब करेंगे? जब आप करेंगे आयात करेंगे, आयात करेंगे तभी तो भुगतान करेंगे। अर्थात जितना पैसा, एक सेकंड, अर्थात जितना पैसा चालू खाते में विदेशों से मिल रहा है उतना ही पैसा हम विदेशों को दे भी दे रहे हैं, दोनों बराबर, यानी जितने पैसे का आयात कर रहे हैं उतने ही पैसे का निर्यात कर रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि हमारा चालू खाता क्या है? संतुलन में। इसी को चालू खाता संतुलन कहते हैं। तो आइए समझते हैं। तो चालू खाते में संतुलन तब होता है जब प्राप्तियां भुगतानों के बराबर होती है, यानी जितना पैसा आया उतना ही पैसा पेमेंट किया है, दोनों बराबर है, चालू खाता संतुलन है। इसी को समझाया गया है कि चालू खाते संतुलन के दो घटक होते हैं। पहला वस्तुओं का व्यापार, जिसे हम दृश्य वस्तुओं के या दृश्य मदों का व्यापार का भी कहते हैं, उसे ही हम दृश्य मदों या दृश्य वस्तुओं के व्यापार का संतुलन भी कहते हैं, उसे बैलेंस ऑफ ट्रेड भी कहा जाता है। दूसरा होता है अदृश्य वस्तुओं या अदृश्य मदों का व्यापार, अदृश्य या अदृश्य वस्तु या अदृश्य मदों का संतुलन, इसे बैलेंस ऑफ इनविजिबल भी कहते हैं। होता यह है कि जब बैलेंस ऑफ ट्रेड यानी वस्तुओं का व्यापार और बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल दोनों बराबर हो जाता है तो हम कहते हैं कि हमारा चालू खाता संतुलन में है। तो आइए थोड़ा सा बैलेंस ऑफ ट्रेड को हम देखते हैं NCERT किन शब्दों में समझा रही है। तो NCERT भी उसी शब्दों में समझा रही है जो हमने पहले समझा दिया। हमने पहले इसलिए समझा दिया कि जब इसको पढ़ूं तो आप लोगों को समझ में आ जाए। तो देखिए, जब वस्तुओं का निर्यात और आयात बराबर हो तो उसे संतुलित बैलेंस ऑफ ट्रेड कहा जाता है। जितनी वस्तुओं का निर्यात कर रहे हैं उतनी ही वस्तुओं का आयात कर रहे हैं, ठीक। तो उसे क्या कहा जाता है? उसे संतुलित बैलेंस ऑफ ट्रेड कहा जाता है, ठीक। तो जब बात आए संतुलित बैलेंस ऑफ ट्रेड, तो इसका मतलब आयात और निर्यात दोनों बराबर है, यानी संतुलित भुगतान संतुलन शब्द आए, ठीक, संतुलित भुगतान संतुलन, ठीक, संतुलित, संतुलित भुगतान संतुलन मतलब दोनों बराबर हैं। अब एक शब्द आता है, यदि एक समावधि में निर्यात और आयातों के मूल्य का में अंतर हो तो जो अंतर है वह व्यापार संतुलन कहलाता है। मान लीजिए निर्यात 150 रुपए का हो और आयात पचास, सौ रुपए का हो, तो अंतर कितना है? 50 रुपए है। तो यह जो अंतर है यह व्यापार संतुलन कहलाता है। समझिएगा बात को, यह अंतर व्यापार संतुलन कहलाता है। यह है सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकता है, यह सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकता है। आप थोड़ा इसको समझते हैं, आइए थोड़ा इसकी बात करते हैं। अगर हम कहें कि जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है, इसको ऐसे समझाते हैं, बैलेंस ऑफ ट्रेड है, बैलेंस ऑफ ट्रेड मतलब वस्तुओं का व्यापार, वस्तुओं का व्यापार, वस्तुओं के व्यापार का मतलब वस्तुओं का आयात प्लस वस्तुओं का निर्यात, का निर्यात दोनों बराबर है, तो हम कहेंगे कि जो बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या, ट्रेड क्या है वह संतुलित है।
अब मान लीजिए, समझना, निर्यात अधिक, निर्यात अधिक तुलना में आयात कम। मान लीजिए कोई देश निर्यात कर रहा है 150 रुपए का, आयात उसकी तुलना में कर रहा है 100 रुपए का, ठीक, यानी निर्यात कर रहा है 150 रुपए का, 150 रुपए उसे अपना सामान बेच के मिल रहा है, लेकिन विदेशों से आयात कर रहा है 100 रुपए का, अर्थात जितना बेच रहा है उससे कम खरीद रहा है, तो यहां 50 रुपए का अंतर मिल रहा है। और यह अंतर यह है कि उसका निर्यात आयात से अधिक है, तो इसे हम कहेंगे balance of trade, trade positive है, सकारात्मक है। और कितने रुपए का सकारात्मक है? 50 रुपए का सकारात्मक। ठीक यही मान लीजिए उल्टा हो जाए, ये जो आयात है ये अधिक हो जाए, मान लीजिए आयात 200 रुपए का हो जाए और इसकी तुलना में निर्यात कम हो जाए, मान लीजिए 100 रुपए का हो जाए। अर्थात हम आयात कर रहे हैं 200 रुपए का, यानी विदेशों से वस्तुएं खरीद रहे हैं 200 रुपए की, यानी 200 रुपये दे रहे हैं, लेकिन जो वस्तुएं बेच रहे हैं, यानी जो हम पैसा प्राप्त कर रहे हैं वो 100 ही रुपये है। अर्थात हम पैसा प्राप्त कम कर रहे हैं, पैसा दे अधिक रहे हैं, यानी हमारा घाटा हो रहा है। और ये घाटा कितने का हो रहा है? यह 100 रुपये का हो रहा है, क्योंकि 200 रुपये दे रहे हैं और 100 ही रुपया प्राप्त कर रहे हैं, घाटा कितने का है? 100 रुपये का। तो यहां हम कहेंगे कि बैलेंस ऑफ ट्रेड निगेटिव है, और कितने का निगेटिव है? तो 100 रुपये का बैलेंस ऑफ ट्रेड हमारा निगेटिव है। समझ में आ गई बात? ठीक। उसी प्रकार एक शब्द आया है बीओआई, बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल। हमने बैलेंस ऑफ ट्रेड की बात की, आया है balance of individual. Balance of individual का मतलब होता है अदृश्य मदी, ठीक, मतलब सेवाओं का व्यापार। एक शब्द होता है निवल अदृश्य मदी, NCERT ने इस शब्द का जिक्र किया, इसलिए मैं समझा रहा हूं। इसके बारे में कहा जाता है कि किसी एक निश्चित समयावधि में अदृश्य मदों के निर्यात और आयात के मूल्य का अंतर ही निवल अदृश्य मदे होता है। अर्थात मान लीजिए सेवाओं का व्यापार हमने किया, यानी सेवाओं का मान लीजिए हमने निर्यात किया 100 रुपए का और आयात किया 150 रुपए का, तो जो अंतर 50 रुपया है या 50 रुपए का अंतर ही निवल अदृश्य मदे का अंतर कहलाएगा, निवल अदृश्य मदे कहलाएगा। ठीक, समझ में आ गई बात।
क्लियर हो गया? तो यह है निवल अदृश्य मदें। और अगर कुल अदृश्य मदों की बात करें, ठीक, केवल हम अदृश्य मदों की बात करें, ठीक, अदृश्य मदों के संतुलन की बात करें, इसका मतलब क्या है कि यहां हम सेवाओं के व्यापार की बात कर रहे हैं। इस अदृश्य मदों के संतुलन को हम बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल भी कहते हैं। ठीक, इस बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल में विभिन्न देशों से होने वाली सेवाओं, हस्तांतरण, आम प्रवाह, यानी जैसे भी पैसा आ रहा है गिफ्ट के रूप में, अनुदान के रूप में, वे सारे शामिल होते हैं। यह भी सकारात्मक और नकारात्मक होता है, समझाता हूं। यानी बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल मतलब अदृश्य मदों का व्यापार, अदृश्य मदों का व्यापार मतलब सेवाओं का व्यापार, सेवाओं का व्यापार। इसमें ट्रांसफर पेमेंट भी शामिल है, प्रेषित धन भी शामिल है। अर्थात सेवाओं का निर्यात और सेवाओं का आयात, इसके विवरण को ही बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल कहते हैं। यह भी क्या होता है? यह भी सकारात्मक होता है और यह भी नकारात्मक होता है। तो आइए समझाता हूं। मान लीजिए सकारात्मक है, साका बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल सकारात्मक है, इसका मतलब यह है बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल सकारात्मक है, इसका मतलब यह है कि हम मान लीजिए सेवाओं का निर्यात कर रहे हैं डेढ़ सौ रुपये की, तो आयात कर रहे हैं सौ रुपये की, यानी पचास रुपये हमारे देश को बच जा रहा है, कमाई हो रही है। तो हम कहते हैं सेवाओं का निर्यात सकारात्मक, बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल सकारात्मक। अगर नकारात्मकता की बात करें तो हम कहेंगे कि सेवाओं का हम निर्यात कर रहे हैं मान लीजिए सौ, दो सौ रुपये की, दो सौ रुपये का हम क्या कर रहे हैं, निर्यात कर रहे हैं, तो हम आयात कर दे रहे हैं तीन सौ रुपये का, तीन सौ रुपये का आयात कर दे रहे हैं, यानी सौ रुपया हमारे देश से अंततः बाहर जा रहा है। सौ रुपया क्या जा रहा है, बाहर जा रहा है। इसको कहते हैं बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल नकारात्मक है, क्योंकि अंततः सौ रुपये बाहर जा रहा है। यानी कुल मिला जुला करके अगर हम करंट अकाउंट की बात करें, चालू खाते की बात करें, अब एक बात चालू की खाते की बात करें तो बात वही हुई, एक मिला हमें बीओटी ट्रेड, मतलब वस्तुओं का व्यापार, वस्तुओं का व्यापार। दूसरा मिला हमें बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल, मतलब सेवाओं का व्यापार, सेवाओं का व्यापार। ठीक, अगर अब इस बात को NCERT ने जिक्र नहीं किया, एक उदाहरण से समझा दे रहा हूं। भारत में जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है ना, यह हमेशा निगेटिव रहा है, नकारात्मक रहा है, हमेशा नकारात्मक रहा है, हमेशा नकारात्मक रहा है। क्यों? अर्थात भारत ने जितनी वस्तुएं बेची है उससे ज्यादा वस्तुएं खरीदी हैं। इसकी दो वजह हैं। एक वजह है कि हमें भारी मात्रा में पेट्रोलियम खरीदना पड़ता है, यही सबसे बड़ी वजह है। दूसरी वजह है हमें हाई टेक्नोलॉजी की मशीनरी खरीदनी पड़ती है। तीसरी वजह है हमें रक्षा हथियार बहुत खरीदने पड़ते हैं। ये सब वजह हैं, ये एक दो साल की नहीं, मैं औसत बता रहा हूं, हमेशा नकारात्मक रहा है। लेकिन भारत का बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल हमेशा सकारात्मक रहा है, सकारात्मक रहा है, और इसका श्रेय भारत के मजदूरों को जाता है, मजदूरों को जाता है। मजदूर भारी मात्रा में दुनिया में गए हैं, विशेष करके मजदूर खाड़ी देशों में गए हैं और खाड़ी देशों से उन्होंने पैसा भेजा है। तो balance of individual, balance of trade negative रहा है, औसत निकाला जाए आजादी के बाद से अब तक का, और बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल पॉजिटिव रहा है। लेकिन जब पूरे चालू खाते की बात हम करें, अगर पूरे हम करेंट अकाउंट की बात करें, पूरे हम करेंट अकाउंट की बात करें, पूरे हम करेंट अकाउंट की बात करें, पूरे चालू खाते की बात करें, तो हमें देखना होगा कि वस्तुओं, अगर हम पूरे करेंट अकाउंट की बात करें, यह मैं NCERT से बाहर आपको निकल के समझा रहा हूं, वस्तुओं का व्यापार और सेवाओं का व्यापार, सेवाओं का, यही तो पूरे के पूरे करेंट अकाउंट है। तो भारत ने वस्तुओं और सेवाओं के व्यापार से कुल जितना पैसा कमा, मतलब पैसा प्राप्त किया, उससे ज्यादा पैसा भारत से बाहर गया है। यानी भारत का करेंट अकाउंट हमेशा घाटे में रहा है। इसे कहते हैं करेंट अकाउंट डेफिसिट, चालू खाते का घाटा। अब कहोगे कि भैया वस्तुओं का व्यापार तो नकारात्मक रहा है, लेकिन सेवाओं का व्यापार तो सकारात्मक रहा है, फिर चालू खाता का घाटा क्यों हुआ? तो दरअसल स्थिति है कि हमें सेवाओं के व्यापार से पैसा मिलता तो है, पैसा मिलता है, विदेशी मुद्रा के रूप में मिलता है, लेकिन हमारा यहां का घाटा इतना बड़ा है, घाटा इतना बड़ा है कि यहां से जो पैसा मिलता है वो इसकी भरपाई नहीं कर पाता है। मान लीजिए यहां हमारा कुल घाटा सौ रुपये का है और यहां से जो हमारा पैसा मिलता है वो बीस रुपए का फायदे में है, तो यह बीस रुपया इस सौ रुपये में भरपाई कर लिया, फिर भी अस्सी रुपये का घाटा तो बना रहा ना पूरे के पूरे चालू खाते में। तो भारत का करंट अकाउंट डेफिसिट में रहा है औसत रूप से, क्योंकि भारत में वस्तुओं का व्यापार जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है वो हमेशा बहुत ज़्यादा निगेटिव रहा है। हाँ, बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल फायदेमंद रहा है, लेकिन इतना पैसा नहीं मिला है बैलेंस ऑफ इंडिविजुअल से कि इसके खाते की भरपाई कर ली जाए। तो भारत में हमेशा करंट अकाउंट डेफिसिट की स्थिति रही है। अब बात करते हैं पूंजी खाते की। हमने शुरू में ही बताया कि जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, जो भुगतान संतुलन है, जो भुगतान संतुलन है, हमने बताया ना, वह दो खाते में होता है। एक को कहते करते हैं चालू खाता, चालू खाता, और दूसरे को कहते हैं पूंजी खाता। यह हमने आपको बताया। अब आइए थोड़ी सी बात हम पूंजी खाते की करते हैं, इसका जिक्र हम करते हैं, समझाते हैं आपको कि पूंजी खाता आखिर है क्या। जब हम पूंजी खाते का जिक्र करते हैं तो सीधे सीधे अगर हम पूंजी खाते के कंपोनेंट को समझ लें तो पूंजी खाता समझ लेंगे। यानी पूंजी खाते में किसका किसका व्यापार होता है, कहां से मुद्रा आती है और जाती है। तो पूंजी खाते के कंपोनेंट पर हम सीधे बात करेंगे। तो देखो, पूंजी खाते में क्या होता है, तीन कंपोनेंट माने जाते हैं। एक है निवेश, दूसरा विदेशी ऋण और तीसरा विदेशी सहायता। यहां हमने अलग कर दिया है क्योंकि NCERT ने अलग किया है। एक्चुअल में विदेशी सहायता को भी इस विदेशी ऋण में भी शामिल किया जाता है, ठीक। यानी पूंजी खाते के तीन कंपोनेंट हो गए। निवेश मतलब निवेश से कितना पैसा आता है और कितना पैसा जाता है। विदेशी लोग भारत में कितना निवेश कर रहे हैं, तो जितना पैसा निवेश कर रहे हैं भारत कहेगा हाँ हमारे पूंजी खाते में इतना पैसा आया है। भारत की कंपनियां, भारत के लोग विदेशों में जाकर के कितना निवेश कर रहे हैं, तो जितना निवेश करेंगे भारत कहेगा कि हमारे पूंजी खाते से पैसा गया है। उसी प्रकार विदेशी ऋण है, कितना हमने विदेशी ऋण लिया वह पूंजी खाते की प्राप्तियां कहलाती, जितना हमने लिया। और हम विदेशी ऋण देते भी हैं दूसरे देशों को, तो जितना हमने ऋण दिया है वह पूंजी खाते के भुगतान कहलाते हैं। ठीक उसी प्रकार विदेशी सहायता आती है, तो जितनी सरकारी सहायता हमने ली है दूसरे देशों से, तो हम उसे कहते हैं पूंजी खाते की प्राप्तियां।
ठीक, समझना, जितनी हमने सरकारी सहायता दी है उसे कहते हैं पूंजी खाते के भुगतान। इसमें जो सरकारी और बहुपक्षीय ऋण, मतलब जैसे ब्रिक्स से कोई ऋण ले लिया, बहुपक्षीय संस्थानों से कोई ऋण ले लिया, ब्रिक्स बैंक से कोई ऋण ले लिया, एशियन डेवलपमेंट बैंक से कोई ऋण ले लिया, तो ये सारे के सारे किसमें आते हैं? पूंजी खाते में। इसलिए ऋण और विदेशी सहायता को एक ही में रखा जाता है। अब देखो, जब हम इस ऋण और विदेशी सहायता को एक में रखते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जब अलग-अलग रखते हैं तो क्या किया जाता है, जो अल्पकालिक ऋण होते हैं उसे विदेशी ऋण में शामिल कर लेते हैं और जो दीर्घकालिक ऋण होते हैं उसे विदेशी सहायता वाले में शामिल कर लेते हैं। और ये विदेशी सहायता भी विदेशी ऋण का ही एक हिस्सा है, यानी मोटे तौर पर एक्चुअल रूप में, चूंकि NCERT ने अलग किया है तो आप लोगों को कंफ्यूजन हो जाएगा, एक्चुअल रूप में जो पूंजी खाते के घटक होते हैं वो दो ही होते हैं, निवेश और विदेशी ऋण। इस विदेशी ऋण का ही हिस्सा है विदेशी सहायता। ठीक, तो अब निवेश से हमने कहा कि पैसा आता है और पैसा जाता है। निवेश भी कई प्रकार के होते हैं। एक होता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, एफडीआई। अब एफडीआई के तहत मान लो अमेरिका ने भारत में एफडीआई किया तो हम कहेंगे पूंजी खाते की प्राप्तियां हैं। एक हजार करोड़ कोई अमेरिकन कंपनी लेकर के आई और भारत में कोई नई फैक्ट्री डाल दी, कोई अमेरिका की कंपनी आई, एप्पल आया बेंगलोर में कंपनी डाल रहा है कि हम एप्पल का आईफोन बनाएंगे, तो मान लीजिए उस कंपनी डालने में एक हज़ार करोड़ का खर्च किया एप्पल कंपनी ने, तो हम कहेंगे भारत में अमेरिका से एप्पल द्वारा एक हज़ार करोड़ की एफडीआई आई है। अडानी साहब हैं ऑस्ट्रेलिया में ढेर सारा निवेश कर रहे हैं, वहां के खनन में, वहां से कोयला खनन में निवेश कर रहे हैं, तो अडानी साहब मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया में एक हज़ार करोड़ का निवेश कर दिए, तो हम कहेंगे भारत से एक हज़ार करोड़ पूंजी खाते से गया है। ठीक, उसी प्रकार निवेश में एक होता है एफडीआई, ठीक, दूसरा होता है एफपीआई, ठीक, विदेशी पोर्टफोलियो निवेश। इसमें क्या होता है कि देखो, जब कोई विदेशी आकर के आपके देश में जीरो लेवल से एक कंपनी की स्थापना कर रहा है तो उसे कहते हैं एफडीआई। लेकिन जब कोई विदेशी कम विदेशी आकर के आपके देश में कोई कंपनी की स्थापना नहीं कर रहा है, आपके देश की किसी कंपनी के शेयर खरीद रहा है और मैक्सिमम दस परसेंट तक ही, यानी वह दस परसेंट से अधिक शेयर नहीं खरीद रहा, मैक्सिमम दस परसेंट तक ही, यानी दस परसेंट से कम ही शेयर खरीद रहा है, अधिकतम वो दस परसेंट ही खरीद सकता है, तो उसे कहते हैं पोर्टफोलियो निवेश। <coughs> हम टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे तो इस बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। यहां सिर्फ इतना जानिए, कोई विदेशी आया मान लीजिए, या कोई फॉरेन इन्वेस्टर है, या कोई फॉरेन फॉरेन इन्वेस्टर है, यह आया और इंडिया में एक न्यू कंपनी की स्थापना कर दिया, ठीक, न्यू कंपनी की स्थापना कर दिया, तो हम कहेंगे एफडीआई लेकर के आ गया है, ठीक। यही फॉरेन इन्वेस्टर आता है और टाटा की किसी कंपनी में, मान लीजिए टाटा साहब की कोई कंपनी है, इनके 9% शेयर खरीद लेता है, 9% शेयर खरीद लेता है, तो हम कहेंगे कि एफपीआई आया है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर। यही अंतर है एफडीआई और एफपीआई का। एफपीआई में कोई निवेशक आता है और किसी इंडियन कंपनी के क्या खरीदता है, शेयर खरीदता है। मैक्सिमम कितना खरीद सकता है, 10% तक। यहां शॉर्ट बता रहे हैं ताकि आप इस बात को समझ लीजिए, ठीक, समझना। और जब न्यू कंपनी लग रही है तो एफडीआई आ रही है। वैसे ही होता है एक एफआईआई, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। मान लीजिए कोई अमेरिका का म्यूचुअल फंड है, कोई, जब आप किताब पढ़ाएंगे तो सब म्यूचुअल फंड उन बहुत विस्तार से बताएंगे। मान लीजिए अमेरिका का कोई म्यूचुअल फंड है, आता है इंडियन शेयर मार्केट में, भारत के शेयर मार्केट में, शेयर मार्केट में, ठीक, और किसी कंपनी के शेयर खरीदता है, कंपनी के शेयर खरीदता है। तो चूंकि म्यूचुअल फंड एक क्या है, संस्थान है, ढेर सारे लोग इसमें पैसा लगाए रहते हैं, तो इसे कहते हैं एफआईआई, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। तो याद रखिएगा कि पूंजी खाते में क्या होता है कि भारत में एफडीआई आ रही है या भारत से एफडीआई जा रही है, भारत में एफपीआई आ रहा है या भारत से एफपीआई जा रहा है, भारत में एफआईआई से पैसा आ रहा है या भारत के म्यूचुअल फंड भी तो विदेशों में ढेर सारी कंपनियों का शेयर खरीदते हैं। तो जब विदेशों का म्यूचुअल फंड आएगा, भारतीय कंपनी का शेयर खरीदेंगे तो हम कहेंगे एफआईआई से पैसा आया है। जब भारत का म्यूचुअल फंड विदेशों में जाकर शेयर खरीदेगा तो हम कहेंगे एफआईआई से पैसा जा रहा है। यानी जो निवेश से पैसा आता है वह पूंजी खाते में और जो जाता है वह पूंजी खाते के हिसाब किताब में रखा जाता है। उसी प्रकार विदेशी ऋणों और विदेशी सहायता से जो पैसा आता है और जाता है उसे भी कहां रखा जाता है, तो पूंजी खाते में रखा जाता है। अब बात करेंगे हम पूंजी खाता संतुलन की। तो पूंजी खाता संतुलन तब होता है जब पूंजी का अंतर प्रवाह पूंजी के बाह्य प्रवाह के बराबर हो, यानी पूंजी जितनी आ रही है उतनी ही पूंजी जा रही है। मान लीजिए विदेशी ऋण और निवेश से देश को 100 रुपया मिल रहा है, तो विदेशी निवेश और ऋण के लिए देश से 100 रुपया ही बाहर जाएगा, तो हम कहेंगे पूंजी खाता संतुलन में है। ये रहा पूंजी खाता संतुलन। यानी हम कह सकते हैं कि एक रहा करंट अकाउंट का चालू खाते की बात और दूसरी रही पूंजी खाते की। अब एक शब्द आएगा आपके सामने, अदायगी संतुलन और घाटा। इस अदायगी संतुलन को ही हमने क्या कहा था, एक्चुअल नाम इसका क्या है, भुगतान संतुलन। तो अगर हम कह लें कि भुगतान संतुलन और घाटा, तो जब हम बात करते हैं भुगतान संतुलन और घाटे की तो थोड़ा इसे समझते हैं। देखो, जो हमारी अंतर्राष्ट्रीय अदायगी है, यानी जो अंतर्राष्ट्रीय भुगतान का मामला है, उसका सिंपल सार अगर समझ लिया जाए, सिंपल समझ लिया जाए कि क्या है, तो एक उदाहरण यह है कि जिस प्रकार अपनी आय से अधिक व्यय करने वाले को, मान लीजिए कोई व्यक्ति है, जितनी आय कर रहा है उससे ज्यादा व्यय कर दे रहा है, जितना कमा रहा है उससे ज्यादा खर्चा कर रहा है, तो एक दिन या तो उसे अपनी संपत्तियाँ बेचनी होगी या उधार लेकर के अपने इस घाटे को जो अंतर है उसे पूरा करना होगा। सपोज दैट कोई व्यक्ति कमा रहा है पचास हजार रुपए और महीने का खर्चा उसका एक लाख का, तो हर महीने पचास हजार ये घाटे में जा रहा है, तो पचास हजार कहाँ से पूरा करेगा? तो या तो अपना कुछ घर, मकान, खेती, जमीन, जेवरात बेचेगा या कर्ज लेगा। देशों के मामले में भी कुछ यही होता है, देशों के मामले में ही कुछ यही होता है कि जब कोई देश जिसके चालू खाते में घाटा हो, वह देश या तो अपनी संपत्तियाँ बेचता है या विदेशों से उधार लेकर के अपना घाटा पूरा करता है। इस प्रकार होता क्या है कि वह देश अपने चालू खाते के घाटे को पूंजी प्रवाह से वित्त पोषित करता है। विदेशों से उधार लेगा तो जो उधार की राशि होगी वो किसे भी दिखा देगा, पूंजीगत खाते में। यानी हम कह सकते हैं कि चालू खाते के घाटे को किससे पूरा कर रहा है, पूंजी प्रवाह से पूरा कर रहा है, कर्ज लेकर के पूरा कर रहा है। तो इसे कहते ही हम कि भुगतान संतुलन का घाटा। यानी कुल मिला जुला करके हम कह सकते हैं कि जो चालू खाते के घाटे पर बड़ा जोर है, क्योंकि व्यापार वहीं से होता है। चालू खाते का घाटा है तो <coughs> विदेशों से उधार लेकर के वह देश पूरा करता है। इसीलिए कहा जाता है कि जब कोई देश लंबे समय तक चालू खाते के घाटे में जाता है तो उस पर कर्ज का बोझ बढ़ता जाता है और उस देश की अर्थव्यवस्था लड़खड़ाने लगती है। तो यहाँ तक आपने समझा चालू खाता क्या है और पूंजी खाता क्या है। समझ में आ गई बात? आपने पूरा समझ लिया होगा। भुगतान संतुलन क्या है, अदायगी संतुलन क्या है, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या है। बैलेंस ऑफ पेमेंट के दो हिस्से हैं, चालू खाता, पूंजी खाता। चालू खाते में वस्तुओं का व्यापार और दूसरा सेवाओं का व्यापार। वहीं पूंजी खाते में निवेश है और ऋण है। यही क्रक्स निकला, यही मोटी बात निकली। अब हम आते हैं विदेशी विनिमय बाजार की बात करते हैं। इसको एक ग्राफ बना करके एक लाइन में समझा देता हूँ ताकि आपको हमेशा याद रहे। भुगतान संतुलन, भुगतान संतुलन यह दो खाते में होता है, दो खाते में, ठीक। एक को कहते हैं, बस इतनी बात याद रहे, एक को कहते हैं चालू खाता और दूसरे को कहते हैं पूंजी खाता, करेंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। चालू खाता में आता है वस्तुओं का व्यापार, इसे ही बैलेंस ऑफ ट्रेड कहते हैं, वस्तुओं का व्यापार, ठीक। और यहां आता है सेवाओं का व्यापार, सेवाओं का व्यापार, समझना। पूंजी खाते में आता है निवेश से पैसा आ रहा है और जा रहा है, और दूसरा ऋण, ठीक, समझ में आ गई बात। जब चालू खाते में वस्तु और सेवाओं के व्यापार से जितना पैसा आ रहा है उससे अधिक जा रहा है, तो इसे चालू खाते का घाटा कहते हैं। जब ये चालू खाते का घाटा ज्यादा होने लगता है तो कोई देश कैसे करेगा, तो कोई देश बाहर से ऋण लेता है, यानी अपने देश में पूंजी का अंतर प्रवाह कराता है और उस घाटे को पूरा करता है। अब आ जाइए सीधी सीधी बात पर, विदेशी विनिमय बाजार पर, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट पर जितनी बात NCERT कर रही है उसको हम समझाने की कोशिश करेंगे आपको। तो बात होती है विदेशी विनिमय बाजार की। तो क्या होता है विदेशी विनिमय बाजार, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट होता क्या है? तो फॉरेन एक्सचेंज मार्केट को कहा जाता है वह बाजार जिसमें अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा का एक दूसरे से व्यापार होता है, उसे विदेशी विनिमय बाजार कहते हैं। यानी जिस बाजार में रुपया लेकर के जाइए उसके बदले डॉलर ले लीजिए, डॉलर लेकर के जाइए उसके बदले रुपया ले लीजिए, पाउंड लेकर जाइए उसके बदले दिनार ले लीजिए, दिनार लेकर के जाइए उसके बदले चीनी मुद्रा युआन ले लीजिए। यानी जिस बाजार में एक दूसरे, एक देश की मुद्रा दूसरे देश की मुद्रा में तब्दील की जाती है उसे ही कहते हैं विदेशी विनिमय बाजार। और जब कोई मुद्रा तब्दील की जाती है तो उसे हमने कह रहे हैं तब्दील की जाती है, हम रुपए को डॉलर में तब्दील कर दे रहे हैं, इसका मतलब होता है कि हम रुपया बेच रहे हैं और डॉलर खरीद रहे हैं। हम डॉलर को पाउंड में तब्दील कर रहे हैं तो इसका मतलब हम डॉलर बेच रहे हैं, पाउंड खरीद रहे हैं। तो जिस बाजार में इन मुद्राओं का व्यापार होता है उसे विदेशी मुद्रा बाजार कहते हैं, विदेशी विनिमय बाजार कहते हैं। आप कहोगे इसमें कौन-कौन शामिल हैं? तो इसमें जो शामिल होते हैं वह अंतर्राष्ट्रीय स्तर के व्यवसायिक बैंक शामिल होते हैं, विदेशी विनिमय के दलाल होते हैं, ब्रोकर होते हैं, इनको लाइसेंस मिला होता है प्रत्येक देश के केंद्रीय बैंकों द्वारा, ठीक। कई प्राइमरी डीलर होते हैं जिन्हें डीलर कहा जाता है। आप कभी दिल्ली में है, चांदनी चौक में चले जाइए तो ढेर सारे डीलर मिल जाएंगे। ये वो डीलर है जिनको आपके केंद्रीय बैंक ने मान्यता दी है।
उनके यहां जाएंगे तो जो अंतर्राष्ट्रीय रेट चल रहा होगा डॉलर और रुपए का, सौ डॉलर लेकर जाइए, रुपये में तब्दील करके दे देंगे, या रुपया लेकर के जाइए, कहिए हमको डॉलर खरीदना है, डॉलर दे देंगे, जो अंतर्राष्ट्रीय रेट चल रहा है उसके हिसाब से दे देंगे। इन्हें डीलर कहते हैं। और साथ साथ कुछ मुद्रा प्राधिकारी भी होते हैं, यानी मुद्रा में एक देश की मुद्रा को दूसरे मुद्रा में तब्दील करने के कुछ संस्थान भी होते हैं, जैसे आरबीआई भी एक प्रकार की मुद्रा प्राधिकारी है। तो यही लोग इसमें शामिल होते हैं, यही मिलकर के विदेशी विनिमय बाजार बनाते हैं। अब अगर हमने कहा कि विदेशी मुद्रा जो विनिमय बाजार है उसमें एक देश की मुद्रा दूसरे देश की मुद्रा में तब्दील की जाती है, रुपया डॉलर में तब्दील किया जाएगा, डॉलर रुपये में तब्दील किया जाएगा, रुपया दिनार में तब्दील होगा, दिनार पाउंड में तब्दील होगा। तो जो हम तब्दील होता है दरअसल, या तब्दील को अगर यूं कहें तो विदेशी मुद्रा खरीदी और बेची जाती है। यानी जब डॉलर रुपए में तब्दील हो रहा है, मान लीजिए हमारे पास डॉलर है, हम जाते हैं विदेशी मुद्रा बाजार में, तो विदेशी मुद्रा बाजार में कौन शामिल है? बैंक वैंक शामिल। हम जाएंगे तो कहेंगे हमारे पास डॉलर है, हमको रुपया दो, तो हमारे से डॉलर लेकर के रुपया हमें दे रहा है, इसका मतलब हम अपना डॉलर विदेशी मुद्रा बाजार में बेच रहे हैं और बदले में रुपया खरीद रहे हैं। समझ गए? तो जब हम डॉलर बेच रहे हैं, रुपया खरीद रहे हैं, तो इसका एक विनिमय दर होता है कि आज एक डॉलर कितने रुपए के बराबर है। उसी विनिमय दर को विदेशी विनिमय दर कहते हैं। इस विदेशी विनिमय दर का एक नाम फोटेक्स दर भी होता है, यानी विदेशी विनिमय दर का एक नाम फोटेक्स दर भी होता है। आप कहोगे ये विदेशी विनिमय दर है क्या? तो दरअसल विदेशी विनिमय दर एक मुद्रा की दूसरे मुद्रा में कीमत है। अर्थात अगर मान लीजिए वन डॉलर अस्सी रुपया के बराबर है, तो यह डॉलर और रुपये की आपस में कीमत है। एक डॉलर अगर मान लीजिए, मैं एग्जांपल, ये सब एग्जांपल है, एक डॉलर अगर चालीस पाउंड के बराबर है, ये नहीं कितने बराबर होगा, ये मैं एग्जांपल समझा रहा हूं, तो यह विदेशी विनिमय दर होगा। अगर मान लीजिए एक पाउंड ठीक दस युआन के बराबर है, तो यह विदेशी विनिमय दर होगा। ठीक, समझ में आ गई बात? इसे ही विदेशी विनिमय दर कहते हैं, इसे ही फोटेक्स दर कहते हैं। तो आप लोग यह भी सोच रहे होंगे कि आखिर हमें विदेशी विनिमय की मांग क्यों पड़ती है, ठीक, आखिर विदेशी मुद्रा की मांग क्यों होती है, लोग विदेशी मुद्रा की मांग क्यों करते हैं, देश विदेशी मुद्रा की मांग क्यों करते हैं? तो सीधी सी बात है, लोग या देश विदेशी विनिमय की मांग इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें अन्य देशों में वस्तुएं और सेवाएं खरीदना चाहते हैं। ठीक, आप भारत भारत में मान लीजिए बीएमडब्ल्यू कार की डिमांड बहुत बढ़ जाए, लोग बीएमडब्ल्यू कार खरीदने लगे, तो भारत में जो कंपनी होगी वो बीएमडब्ल्यू कार बाहर से मंगवाएगी। तो चीन वाला कहेगा बीएमडब्ल्यू कार तुम्हारे रुपए में थोड़ा देंगे, हम तो अपनी मुद्रा में देंगे या अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा जो सबसे मजबूत मुद्रा डॉलर है उसमें देंगे। आप अमेरिका घूमने चले जाइए या यूरोप घूमने चले जाइए या कहीं भी घूमने जाइए, तो जिस देश में आप घूमने जाएंगे वहां आपका रुपया तो चलेगा नहीं, तो जो एयरपोर्ट पर उतरेंगे उस देश की मुद्रा आपको अपना मुद्रा देकर के खरीदना पड़ता है। यानी अगर आपको विदेशी वस्तुएं और सेवाएं खरीदना है, चाहे व्यक्ति को खरीदना है या किसी व्यापारी को खरीदना है या किसी देश को खरीदना है, तो जिस देश से वस्तुएं खरीदना है उस देश की मुद्रा की आपको जरूरत पड़ेगी, इसलिए आप मुद्रा चाहते हैं, मुद्रा खरीदते हैं। कई बार लोग विदेशों को उपहार भी भेजना चाहते हैं, उनके देश का कोई सामान गिफ्ट करना चाहते हैं, तो उनके देश का सामान उन्हीं की मुद्रा में तो खरीदेंगे, तो विदेशी मुद्रा की जरूरत है। कई बार देश किसी दूसरे देश में वित्तीय संपत्तियां खरीदना चाहता है, इंडिया का आदमी अमेरिका में जाकर अमेरिकी कंपनी का शेयर खरीदना चाहता है। अब जाने का सेंस मतलब बैठे बैठे ही खरीद सकते हैं, आप बैठे बैठे अमेरिकी कंपनी का शेयर खरीद सकते हैं, तो कैसे खरीदेंगे? अपने ऑनलाइन वॉलेट में पहले आप डॉलर खरीद करके रखेंगे और फिर डॉलर में ही अमेरिका का शेयर खरीदेंगे। उसी प्रकार अमेरिका में बैठा कोई व्यक्ति इंडियन कंपनी का शेयर खरीदना चाहता है तो डॉलर में नहीं रुपये में खरीदेगा, तो पहले अपने वॉलेट में वो रुपया रखेगा, तो रुपया कहां से पाएगा? डॉलर लेके आएगा, आरबीआई के पास आएगा, कहेगा हम डॉलर बेच रहे हैं, रुपया खरीदना, रुपया दे दो। तो चूंकि दुनिया में हर देश व्यापारी लोग दूसरे देश की वस्तुएं और सेवाएं खरीद रहे हैं, दूसरे देशों की यात्राएं कर रहे हैं, दूसरे देशों में उपहार भेज रहे हैं, दूसरे देशों की वित्तीय संपत्तियां, बॉन्ड्स, शेयर, सिक्योरिटीज ये सब खरीद रहे हैं, इसीलिए विदेशी मुद्रा विनिमय की जरूरत पड़ रही है। समझ में आ गई बात? अब विदेशी मुद्रा की पूर्ति कहां से होती है, कहां से मिलता है? तो याद रखिए, जो विदेशी मुद्रा का प्रवाह होता है वह निम्न कारणों से होता है। एक, देश के निर्यात से। मान लीजिए हमारा निर्यात खूब बढ़ जाए, अमेरिकन हमसे खूब ज्यादा सामान खरीदने लगे, अमेरिका भारत से खूब ज्यादा मान लीजिए चावल खरीदने लगे, अमेरिकन व्यापारी आएगा चावल खरीदेगा, तो हमारा जो किसान व्यापारी बेचेगा तो रुपया मांगेगा ना, तो पहले क्या कहेगा, आरबीआई के पास आएगा, डॉलर देगा, रुपया ले लेगा। तो जिस देश का निर्यात बढ़ता है उस देश के रुपए की डिमांड, मुद्रा की डिमांड क्या हो जाती है, बढ़ जाती है।
अमेरिका के डॉलर बहुत मजबूत मुद्रा है। आप लोग सोच रहे होंगे कि डॉलर इतनी मजबूत मुद्रा है क्यों है, तो ये कहानी हम NCERT में नहीं बताएंगे, ये कहानी हम जब किताब पढ़ाएंगे तब बताएंगे। डॉलर मजबूत मुद्रा इसलिए है कि दुनिया भर के जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में हाईली टेक्नोलॉजी की जितनी भी वस्तुएं बेची जाती है वो अमेरिकन मुद्रा में, और दूसरी चीज पेट्रोलियम भी अमेरिकन मुद्रा में ही बेचा जाता है। पेट्रोलियम सबसे ज्यादा डॉलर में ही बेचा जाता है। समझ में आ गई बात ना? इसीलिए डॉलर की डिमांड अधिक है तो डॉलर मजबूत मुद्रा है। तो एक देश के निर्यातों से विदेशी मुद्रा मिलती है, ठीक। जब विदेशियों द्वारा आपके देश की घरेलू वस्तुओं और सेवाओं की खरीद में वृद्धि हो जाती है, विदेशी आपके यहाँ टूरिज्म करने आने लगे, विदेशी आपके देश के से बीमा ज्यादा करवाने लगे, विदेशी आपके बैंकों में पैसा ज्यादा रखने लगे, तो भी आपको विदेशी मुद्रा मिलती है। जब विदेशी आपके देश की वित्तीय परिसंपत्तियां खरीदने लगे, आपके देश के शेयर बॉन्ड इत्यादि खरीदने लगे, तब आपको विदेशी मुद्रा मिलती है, तब आपके देश में विदेशी मुद्रा का प्रवाह होता है। यानी अगर आपको अपने देश में विदेशी मुद्रा का प्रवाह बढ़ाना है तो आपको अपने देश की डिमांड बढ़ानी होगी, यानी आपको अपने देश का निर्यात बढ़ाना होगा, खूब लोग खरीदें, ठीक। आपको अपने देश की वस्तुओं की गुणवत्ता बढ़ानी होगी ताकि लोग वस्तुएं खरीदें। आपको अपने देश के टूरिज्म को बढ़ाना होगा, आपके अपने देश के सर्विस सेक्टर को बढ़ाना होगा कि दुनिया में कहीं भी कोई आदमी कुछ काम करना चाहे, कहे भारत से सॉफ्टवेयर इंजीनियर ले लेते हैं। और साथ साथ आपके, आपको अपने देश की अर्थव्यवस्था ऐसी बढ़ानी होगी कि आपकी देश की हर कंपनी, हर फैक्ट्री, हर कॉरपोरेट फायदे में रहे, तभी तो विदेशी लोग आकर के आपके देश के शेयर बॉन्ड खरीदेंगे। तो जब ये काम कर लेंगे तो आपके देश में विदेशी मुद्रा का प्रवाह बढ़ जाएगा। तो विदेशी मुद्रा क्या होता है, विनिमय दर क्या होता है, विदेशी मुद्रा का प्रवाह कैसे होता है, ये तो बात NCERT समझा दी। अब NCERT समझाती है कि इस विनिमय दर का आखिर निर्धारण कैसे होता है। हमने बताया ना कि एक डॉलर बराबर मान लो अस्सी रुपए हैं, तो आखिर ये निर्धारण कैसे होता है, इसका सिस्टम क्या है। तो अलग-अलग देशों द्वारा अपनी मुद्रा विनिमय दर निर्धारित करने की अलग-अलग प्रणालियां होती हैं। आज पूरी दुनिया में तीन प्रकार की प्रणालियां हैं, ठीक। पूरी दुनिया में तीन प्रकार की प्रणालियां हैं। एक होता है स्थिर विनिमय दर, इसका अब महत्व तो नहीं रह गया क्योंकि बहुत कम देश इसे स्वीकारते हैं। दूसरा है तीर्ति विनिमय दर, इसे पेग सिस्टम भी कहते हैं, इसे तीर्ति विनिमय दर कहते हैं, इसे फ्लोट सिस्टम कहते हैं। और एक नया चला है, मजेदार है, इसे प्रबंधित तीर्ति विनिमय दर कहते हैं।
अब ये कोई बहुत महत्वपूर्ण नहीं रह गया है। तो स्थिर विनिमय दर में क्या होता है कि कोई देश कह देता है कि हम अपनी मुद्रा का मूल्य इतना रख रहे हैं। मान लीजिए चीन कह देता है कि हम अपनी युआन का मूल्य इतना रख रहे हैं, हम अपने एक मुआन, एक युआन बराबर, एक युआन बराबर इतना डॉलर रख दे रहे हैं, इतना पाउंड रख दे रहे हैं, इतना रुपया रख दे रहे हैं। यानी देश खुद ही तय कर देता है कि हमारी मुद्रा का अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा के सामने मूल्य इतना है। अब ये मुंह से नहीं होता, इसे करने की प्रक्रिया देश अपनाता है, ठीक ना। तो उसे कहते हैं स्थिर विनिमय दर। यानी जब कोई देश अपनी मुद्रा के मूल्य को स्थिर कर देता है, अब उससे उस देश को घाटा भी होता है, क्योंकि जब मुद्रा का मूल्य स्थिर कर देगा तो उस देश का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बहुत धीरे-धीरे कमजोर होने लगता है। तो स्थिर विनिमय दर का मतलब होता है, ठीक, कि हम अपनी मुद्रा के मूल्य को, जब कोई देश अपनी मुद्रा के मूल्य को स्थिर कर देता है अपने प्रयासों से, कहता है हम इतना ही रखेंगे, इससे नीचे हमारे यहाँ नहीं जा रहा, व्यापार करना हो तो कीजिए, मत करना हो तो मत कीजिए, इसे स्थिर विनिमय दर कहते हैं। दूसरा है तिरती विनिमय दर, इसे फ्लोटिंग exchange रेट कहते हैं। तिरती का मतलब होता है तीरना, मतलब तैरना। तैरने का सेंस है आप पानी की धारा के साथ तैर रहे हो तो कभी ऊपर जाते हो कभी नीचे जाते हो। कोई वस्तु तैर रही है ना तो लहरों के साथ ऊपर भी जाती है, नीचे भी जाती है, ऊपर भी जाती है। अब जब कोई वस्तु तैरती है तो क्या कहा जाता है, उसे धारा के दिशा में छोड़ दिया जाता है। यहां भी तिरती विनिमय दर में क्या होता है, देश अपनी अंतरराष्ट्रीय मुद्रा, अपनी मुद्रा को इस तिरती विनिमय दर में देश अपनी मुद्रा को बाजार के भरोसे छोड़ देता है। देश कहता है हम कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, बाजार में अगर हमारी मुद्रा की मांग होगी, ठीक, तो हमारी मुद्रा की वैल्यू बढ़ेगी, नहीं मांग होगी तो मुद्रा की वैल्यू गिर जाएगी। अर्थात तिरती विनिमय दर में क्या किया जाता है, तिरती विनिमय दर वह विनिमय दर है जो बाजार की मांग और पूर्ति की शक्तियों द्वारा निर्धारित होती है। बाजार की जो सप्लाई और डिमांड है, है बाजार की जो सप्लाई और डिमांड है, इस बाजार की सप्लाई और डिमांड द्वारा यह तिरती विनिमय दर निर्धारित होती है, ठीक। इस तिरती विनिमय दर में जैसे भारत अभी तिरती विनिमय दर को फ्लोट exchange रेट सिस्टम को स्वीकारा है, इक्यानवे के बाद स्वीकारा है, इक्यानवे के पहले नहीं था, ठीक। तो तिरती विनिमय दर में क्या किया जाता है, भारत ने कह दिया कि भैया हम नहीं कुछ कर रहे हैं, हम कोशिश करेंगे कि हम अपने देश की वस्तुओं का डिमांड बढ़ाएं ताकि हमारा निर्यात बढ़े, हम अपने देश में टूरिज्म बढ़ाएं, हम अपने देश के सर्विस सेक्टर को मजबूत करेंगे ताकि ढेर सारे लोग अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में हमारे देश की वस्तुएं खरीदें, हमारे देश की सेवाएं खरीदें। और जब हमारे देश की वस्तुएं खरीदेंगे, हमारे देश की सेवाएं खरीदेंगे तो हमारी मुद्रा की मांग बढ़ेगी, हमारी मुद्रा अपने आप मजबूत हो जाएगी।
यानी ठीक तृतीय विनिमय दर में क्या किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में मुद्रा को छोड़ दिया जाता है और कहा जाता है कि जो मुद्रा जितनी मांग पैदा कर ले। अब मुद्रा मांग पैदा करने का मतलब क्या, भारत का रुपया अंतर्राष्ट्रीय बाजार में छोड़ा गया है, अमेरिका ने भी छोड़ा, आज सारे तकरीबन जितने भी आज बड़े देश हैं सब तृतीय विनिमय दर पर ही चलते हैं, सब देशों ने छोड़ दिया। तो इसका छोड़ देने का मतलब क्या है? छोड़ देने का मतलब ये नहीं कि रुपया फेंक करके मुंह मोड़ करके आ गए। छोड़ देने का मतलब ये है कि भारत ने कह, भारत कहता है कि अब हम रुपए का वैल्यू हम नहीं निर्धारित करेंगे, हम अप्रत्यक्ष रूप से काम करेंगे अपने देश में डिमांड क्रिएट करने की, अपने देश का निर्यात बढ़ाने की, कि हमारा देश का निर्यात बढ़े, हमारे देश की वस्तुओं का निर्यात बढ़े, हमारे देश की सेवाओं का निर्यात बढ़े, हमारे देश में अधिक से अधिक निवेश आए। जब हमारे देश में अधिक से अधिक निवेश आएगा तो हमारे रुपए की डिमांड निवेशक करेंगे तो हमारे रुपए का वैल्यू बढ़ेगा। जब हमारे देश का निर्यात बढ़ेगा तो निवेशक वस्तुएं खरीदने के लिए, व्यापारी वस्तुएं खरीदने के लिए हमारे देश की मुद्रा की डिमांड करेंगे, सेवाओं का निर्यात बढ़ेगा, सेवाओं की डिमांड करेंगे। अर्थात तृतीय विनिमय दर में बाजार के भरोसे मुद्रा को छोड़ दिया जाता है, यानी सरकार अपने व्यापार को बढ़ाने की कोशिश करती है और जितना व्यापार बढ़ता है उतना ही मुद्रा की वैल्यू बढ़ जाती है, जितना ही व्यापार कमजोर होता है मुद्रा की वैल्यू कमजोर होती है। अब होता क्या है, इस तृतीय प्रणाली में कुल मिलाजुला करके देश का केंद्रीय जो बैंक होता है, सेंट्रल बैंक होता है, वह विदेशी विनिमय बाजार में हस्तक्षेप नहीं करता है। सेंट्रल बैंक कहता है हाथ जोड़ रहे हैं, विदेशी विनिमय बाजार में अपनी मुद्रा को फ्री कर दिए। अब हमारे देश का सरकार कोशिश करेगी व्यापार बढ़ाया जाए, जितना व्यापार बढ़ेगा मुद्रा की मांग बढ़ेगी, जितना व्यापार कमजोर होगा मुद्रा की व्यापार कमजोर होगी। यह है तृतीय विनिमय दर। अब थोड़ा इसको उदाहरण से समझते हैं। तृतीय विनिमय दर को मान लीजिए अपने देश में विदेशी वस्तुओं और सेवाओं की मांग बढ़ गई और इस समय अंतर्राष्ट्रीय विनिमय दर एक डॉलर बराबर पचास है, ई जीरो बराबर फिफ्टी मतलब एक डॉलर बराबर पचास रुपए है, समझ लीजिए। अब हम अगर हमारे देश में मांग बढ़ गई, इतना है, एक डॉलर बराबर पचास रुपया है हमारे देश में, अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में एक डॉलर बराबर पचास रुपया है। अब मान लीजिए हम अधिक विदेशी वस्तुओं की खरीदारी करेंगे तो डॉलर की मांग बढ़ जाएगी और डॉलर महंगा हो जाएगा, क्योंकि जब हम अधिक विदेशी वस्तुओं की खरीदारी करेंगे डॉलर में ही करेंगे तो डॉलर की मांग बढ़ जाएगी, और जब डॉलर की मांग बढ़ जाएगी तो ई पॉइंट बराबर सत्तर अर्थात एक डॉलर बराबर सत्तर रुपया हो जाएगा। इसी प्रकार मुद्रा की मांग घटती और बढ़ती है। यानी किस ये NCERT ने एग्जांपल से समझाया तो मैंने भी समझा दिया। अर्थात किसी भी देश की मुद्रा की जो वैल्यू बढ़ती और घटती है, ठीक उसके पीछे होता है उस देश की वस्तुओं और सेवाओं की डिमांड। उस देश की वस्तुओं और सेवाओं की जितनी डिमांड होगी, अमेरिकन वस्तुओं और सेवाओं की बहुत डिमांड है तो अमेरिकन मुद्रा डॉलर सबसे आई है। जिस देश का व्यापार सबसे ज्यादा होगा उस देश की मुद्रा सबसे मजबूत होगी। अमेरिका का व्यापार दुनिया में सर्वाधिक है तो अमेरिकन मुद्रा का मूल्य सर्वाधिक है।
तो जो मुद्रा की वैल्यू, exchange रेट जो निर्धारित होती है, उसका जो बड़ी वजह होती है सबसे ज्यादा कि उस देश के वस्तुओं और सेवाओं की डिमांड कितनी है, व्यापार क्या है। लेकिन मुद्रा के मूल्य को निर्धारित करने की कुछ छोटी मोटी वजह और भी होती हैं, जिसमें एक वजह और होती है सट्टेबाजी। होता क्या है कि बाजार में ढेर सारे सट्टाबाज लोग होते हैं और इस सट्टेबाजी भी मुद्रा के मूल्य में वृद्धि का एक बड़ा कारण होती है। होता क्या है कि अंतरराष्ट्रीय बाजारों में लोग देखते रहते हैं कि किस मुद्रा के मूल्य में भविष्य में वृद्धि होने वाली है, और जिस मुद्रा के मूल्य में भविष्य में वृद्धि होने वाली है उस सट्टेबाज उस मुद्रा को खरीदने लगते हैं। अब भैया जो खरीदने लगेंगे तो उस मुद्रा का वैल्यू बढ़ जाएगा, डिमांड बढ़ जाएगी, और जो डिमांड बढ़ जाएगी तो मुद्रा के मूल्य में और वृद्धि हो जाएगी। जैसे कुछ दिन पहले कोरोना के बाद लोगों ने महसूस किया कि कोरोना के प्रभाव से अन्य देशों की अर्थव्यवस्था तबाह हुई है, लेकिन सबसे तेज भरपाई करेगी अमेरिका की अर्थव्यवस्था, क्योंकि अमेरिका की अर्थव्यवस्था बहुत मजबूत थी। और जब सबसे तेज भरपाई करेगी अमेरिका की अर्थव्यवस्था, तो जितने भी दुनिया में निवेशक थे वे सारे क्या करने लगे, अपना अपना पैसा ले जाकर के अमेरिका में जमा करने लगे। तो अमेरिका में जब पैसा जमा करने लगे तो किसमें जमा करेंगे, डॉलर में। तो ब्रिटेन का आदमी भी अपने पाउंड को डॉलर में तब्दील करेगा, यानी पाउंड बेचेगा डॉलर खरीदेगा। जापान वाला भी जापानी मुद्रा येन को बेचेगा पाउंड खरीदेगा। भारत वाला रुपया बेचेगा, सॉरी जापानी वाला भी अपने येन को बेचेगा डॉलर खरीदेगा। भारत वाला रुपया बेचेगा डॉलर खरीदेगा। यानी पूरी दुनिया में डॉलर की डिमांड क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो आप लोगों ने देखा होगा कोरोना के बाद पूरी दुनिया में डॉलर मजबूत हुआ और पूरी दुनिया का मुद्रा का मूल्य गिरा। भारत का रुपया जो 70 पर था वो 80-81 रुपए पर आ गया, क्योंकि सारे इन्वेस्टर जाकर के अमेरिका में सेफ हेवन उसे कहा जाता है, मजबूत अर्थव्यवस्था में पैसा जमा करने लगे। अब जो अर्थ सट्टेबाज होते हैं इनको अर्थव्यवस्था की जानकारी होती है। जो कोरोना बीता, इधर रूस यूक्रेन युद्ध शुरू हो गया, सट्टेबाजों ने समझ लिया कि कोरोना के घाव अभी भरे ही नहीं है, रूस यूक्रेन युद्ध से सप्लाई लाइन चेंज होगी और पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पड़ेगा। तीन सट्टेबाजों ने कहा पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था प्रभाव पड़ेगा, लेकिन अमेरिका वाला बड़ा मजबूत है, उस पर कम प्रभाव पड़ेगा, हमारा पैसा वहां सुरक्षित रहेगा। तो दुनिया भर के बैंकों में जो पैसा जमा था बड़े-बड़े लोगों का, धनी लोगों का, वो यहां से ले जाकर के अमेरिका में जमा करने लगे। दुनिया भर के शेयर मार्केट में जो व्यापारियों ने निवेश किया था, शेयर बेच के अमेरिकन स्टॉक मार्केट में निवेश करने लगे। तो सट्टेबाजों ने इसका अनुभव पहले ही कर लिया था कि ऐसा होगा।
तो सट्टेबाजों ने भी क्या किया था, अभी ये हुआ कि इसके पहले ही ढेर सारा डॉलर खरीद के रखने लगे। तो इन सब चीजों से डॉलर की वैल्यू तो बढ़ी ही बढ़ी, सट्टेबाजों के कारण भी और मुद्रा की डिमांड हो गई और महंगा हो गया। अर्थात सट्टेबाजी के कारण भी मुद्राओं का मूल्य बढ़ता है। तो उसी की बात को हम कह रहे हैं कि अंतर्राष्ट्रीय बा-, बा-, बाजारों में जब किसी मुद्रा के मूल्य में भविष्य में वृद्धि होने की संभावना होती है तो व्यापारी पहले से उस मुद्रा को खरीदने लगते हैं। इससे उस मुद्रा की मांग बढ़ जाती है और उसका मूल्य बढ़ जाता है। यह भी किसी मुद्रा के मूल्य बढ़ने का एक कारण होता है। तीसरी चीज यह होती है ब्याज दरें और विनिमय दर, यानी ब्याज दरें भी बहुत ज्यादा exchange रेट को प्रभावित करती हैं। जैसे एक उदाहरण मैं बता देता हूं, कुछ दिन पहले अमेरिका ने अपने देश में एफडी पर इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया, फिक्स्ड डिपॉजिट पर इंटरेस्ट रेट बढ़ा दिया। अब जो बड़े-बड़े लोग, हम ना अपना पैसा, हम अपना अपना पैसा अपने देश के पीएनबी में, एसबीआई में, इस सब में एफडी करते हैं। जो बड़े-बड़े लोग हैं उनको दस हजार करोड़, बीस हजार करोड़, पच्चीस हजार करोड़ ऐसे एफडी करते हैं। तो देखते रहते हैं किस देश में एफडी में ब्याज अधिक है। तो हुआ क्या कि अमेरिका ने जब अपने देश में एफडी में पर ब्याज बढ़ा दिया तो दुनिया के देशों में विभिन्न बैंकों में जो बड़े-बड़े लोग पैसा रखे थे वो पैसे को यहां से निकाल करके अमेरिका में एफडी करने लगे। अब भैया मान लीजिए भारत में किसी ने दस हजार करोड़ रुपए जमा किया है और उसे भारत में सात परसेंट का एफडी पर ब्याज मिल रहा है, उसी समय अमेरिका कहता है हम नौ परसेंट एफडी पर ब्याज देंगे। तो भारत वाला कहेगा दस हजार करोड़ निकालते हैं, अमेरिका में ले जाकर जमा करते हैं। तो जब यहाँ के बैंक से दस हजार करोड़ रुपया निकालेगा, दस हजार करोड़ रुपया लेकर के वो आरबीआई के पास जाएगा, कहेगा आरबीआई दस हजार करोड़ लो, इसके बदले हमें डॉलर दो। अब आरबीआई की मजबूरी उसे डॉलर देना ही देना है, तो डॉलर लेकर के ना भाई अमेरिका में जमा करने जाएगा। यानी भारत में भी क्या होगा, डॉलर की डिमांड बढ़ जाएगी, सब लोग आरबीआई से डॉलर मांगने आएंगे और सब लोग क्या लेकर आएंगे, रुपया लेकर आएंगे, यानी रुपए की डिमांड कम हो जाएगी। सब लोग आके आरबीआई से कह रहे अपना रुपया लो डॉलर दो, रुपया लो डॉलर दो। तो जब सब लोग डॉलर मांग रहे हैं तो डॉलर की अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कीमत बढ़ जाएगी। यानी जब ब्याज दरें भी बढ़ती हैं तो मुद्रा के exchange रेट पर प्रभाव डालती हैं। इसी बात को अंतरा समझा रही है NCERT, कह रही है कि विनिमय दर के निर्धारण में एक दूसरा कारक भी महत्वपूर्ण होता है जिसे ब्याज दर विभेदक कहते हैं। ठीक, अब कहोगे ये विभेदक ब्याज दर विभेदक क्या होता है? होता क्या है कि एक देश की ब्याज दर और दूसरे देश की ब्याज दर में जो अंतर होता है उसे ही ब्याज दर विभेदक कहते हैं। ठीक, दो देशों की ब्याज दरों का अंतर ही ब्याज दर विभेदक कहलाता है। मान लीजिए यूएसए में एफडी पर इंटरेस्ट रेट नौ परसेंट का है, इंडिया में ठीक, एफडी पर इंटरेस्ट रेट सात परसेंट का है, तो दोनों के बीच का अंतर क्या है, दो परसेंट। तो ब्याज दर विभेदक क्या हो जाएगा इंडिया और अमेरिका के बीच, दो परसेंट। यह जो ब्याज दर विभेदक जितना बड़ा होगा मुद्राएं उस देश में उतनी ही जाएगी। यानी भारत और अमेरिका के बीच ब्याज दर विभेदक दो परसेंट का है, यानी अमेरिका में पैसा जमा करने पर दो परसेंट ज्यादा मिल रहा है, तो भारत के जितने पैसे वाले लोग अमेरिका की तरफ भागेंगे। समझना बात को, समझना अंतर को, समझ रहे हो ना। इसे कहते हैं ब्याज दर विभेद। यह भी मुद्राओं के मूल्य को बढ़ाने में, विनिमय दर को बढ़ाने में एक बहुत बड़ा योगदान देता है। तो ये सारी चीजें हैं जो विनिमय दर को बढ़ाती हैं, ब्याज दरें बढ़ाती हैं, मुद्रा की डिमांड बढ़ाती है, अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में सट्टेबाजी है यह बढ़ाती है, किस देश का व्यापार निर्यात कितना है यह भी तय तय करता है कि मुद्रा का मूल्य क्या होता है। एक और चीज है जो मुद्रा की exchange रेट को प्रभावित करती है, मुद्रा के मूल्यों को प्रभावित करती है, वो होता है आय। तो देखते हैं आय विनिमय दर को कैसे प्रभावित करती है, इनकम कैसे प्रभावित करती है। देखिए, जब आय में वृद्धि होती है तो उपभोक्ता के व्यय में भी वृद्धि होती है। ठीक, अगर हमारे आपके आय में वृद्धि होगी तो हमारे आपके खर्चे में वृद्धि होगी, और जब खर्चे में वृद्धि होगी तो विदेशी वस्तुओं की मांग बढ़ती है। 1990 के पहले भारत की जो ड्रीम कार होती थी वो एम्बेसडर होती थी, एम्बेसडर और फिएट और एक मारुति, यही तो तीन कार दिखती थी। आज चलिए बाजारों में, एम्बेसडर, फिएट और मारुति को कोई पूछता ही नहीं है, बंद हो गई, क्योंकि लोगों के पास खूब पैसा आ गया। महानगरों में तो आप घूमने जाइए, बीएमडब्ल्यू एक, एक से एक प्रकार की दिख रही है, मर्सिडीज दिख रही है, रेंज रोवर दिख रही है, पोर्श दिख रही है। अब तो किसी युवा का सपना भी नहीं होता कि फरारी क्या ना सॉरी एम्बेसडर खरीदेंगे। अब तो युवा का सपना होता है कि फरारी करेंगे, खरीदेंगे, पोर्च खरीदेंगे, बीएमडब्ल्यू खरीदेंगे, रेंज रोवर खरीदेंगे, जगुआर खरीदेंगे, ये सब होता है। तो मान ली क्यों? क्योंकि आय बढ़ी है। 1990 के भारत और 2022-23 के भारत में अंतर है। उस दौरान गांव में एक आध ट्रैक्टर दिखते थे, अब गांव में 10-20 ट्रैक्टर दिख रहे हैं। हर तीसरे महीने नए मॉडल की गाड़ियां लॉन्च हो जाती है और खूब बिकती हैं। तो होता क्या है, कारण आय बढ़ी है तो उपभोक्ता की मांग भी बढ़ी है। तो होता क्या है कि जब आय बढ़ती है तो उपभोक्ता की लग्जरी वस्तुओं की डिमांड बढ़ती है। जो उपभोक्ता पहले कहता था महिंद्रा वाली जीप खरीदेंगे, अब वही उपभोक्ता कहता है ना बीएमडब्ल्यू खरीदेंगे, विदेशी कपड़े खरीदेंगे, घड़ियों के ब्रांड खरीदेंगे, जूते अलग अलग प्रकार के विदेशी कॉस्मेटिक्स खरीदेंगे।
तो विदेश तो आय बढ़ती है तो विदेशी वस्तुओं की मांग बढ़ती है, और जब विदेशी वस्तुओं की मांग बढ़ती है तो उस देश का आयात बढ़ता है, और जब आयात बढ़ता है तो हमें खरीदना पड़ेगा देश को बाहर से, तो बाहर से खरीदना पड़ेगा तो विदेशी मुद्रा में ही खरीदना पड़ेगा, अर्थात आयात बढ़ता है तो विदेशी मुद्रा की मांग बढ़ती है, और जब विदेशी मुद्रा की मांग बढ़ती है तो विदेशी मुद्रा का तो मूल्य बढ़ता है, आपके अपने देश की मुद्रा का मूल्य घटता है। यानी विदेशों से हम बहुत आयात करने लगेंगे तो जिस देश से आयात करेंगे उसका मूल्य तो बढ़ेगा, हमारी अपनी देश की मुद्रा का मूल्य कम हो जाएगा। तो आय भी विनिमय दर को प्रभावित करती है। तो ये रहा तीर्ति व्यवस्था को प्रभावित करने के, के कारण। तो प्रबंधित वाले में, सॉरी, जो स्थिर विनिमय दर है उसको देश ही तय कर देता है, तीर्ति विनिमय दर बाजार के हवाले होती है, सब चीजें निर्धारित करती हैं। अब एक नई व्यवस्था निकाली गई है जिसे मैनेज फ्लोट कहते हैं, प्रबंधित तीर्ति व्यवस्था कहते हैं। भारत तीर्ति व्यवस्था में है, फ्लोट सिस्टम में है। तो इस प्रबंधित तीर्ति व्यवस्था में क्या है, नई व्यवस्था है। इसके तहत क्या कर दिया गया है, यह जो प्रबंधित तीर्ति व्यवस्था है यह तीर्ति विनिमय दर का और स्थिर विनिमय दर का मिश्रण है। यानी क्या किया गया है, स्थिर विनिमय दर के कुछ गुणों को ले लिया गया है और तीर्ति विनिमय दर के कुछ गुणों को ले लिया गया है और प्रबंधित तीर्ति व्यवस्था बना दी गई है। इसमें होता क्या है, इसमें होता क्या है कि मुद्रा रहती तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार के ही हवाले है, ठीक, तीर्ति विनिमय दर के ही हवाले है, लेकिन तीर्ति विनिमय दर में क्या होता है कि केंद्रीय बैंक कुछ नहीं करता है, मुंह मोड़ लेता है, कहता है अब हमारी वस्तुओं की डिमांड बढ़ेगी तो मुद्रा की डिमांड बढ़ जाएगी। लेकिन प्रबंधित तीर्ति व्यय में होता क्या है कि मुद्रा अंतर्राष्ट्रीय बाजार के ही हवाले होती है, केंद्रीय बैंक पीछे से चुपके से कुछ प्रयास करता है। चुपके का सेंस मतलब अप्रत्यक्ष रूप से प्रयास करता है। केंद्रीय बैंक क्या करता है कि बाजार में हस्तक्षेप करता है और इसके लिए वह मुद्रा का क्रय विक्रय करता है। यानी मान लीजिए सेंट्रल बैंक देखेगा, आरबीआई देखेगा कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में हमारे रुपए की वैल्यू अभी बड़ी कम हो रही है, तो रुपए की वैल्यू कम हो रही है, इसका मतलब हमारे निर्यात की वैल्यू कम हो रही है। तो केंद्रीय बैंक क्या करेगा, कुछ समय के लिए रुपए की वैल्यू कम हो रही है तो खुद ही अंतर्राष्ट्रीय बाजार में रुपया खरीदने लगेगा। खुद ही बैंकों से कहेगा कि हम रुपया खरीद रहे हैं, आपके पास रुपया हो तो आइए हमें दीजिए, हम आपको डॉलर दे देंगे। तो जब रुपया खरीदेगा तो रुपये की डिमांड बढ़ जाएगी, अच्छे रेट पर खरीदेगा, डिमांड बढ़ जाएगी, डिमांड बढ़ जाएगी, थोड़ी सी रुपये की वैल्यू बढ़ जाएगी। यानी प्रबंधित तीर्ति में यही होता है कि देश का केंद्रीय बैंक अप्रत्यक्ष रूप से मार्केट में हस्तक्षेप करता है, खुद ही व्यापारी बन के जाता है, अपनी मुद्रा खरीदने बेचने लगेगा। आरबीआई जाता है रुपया खरीदने लगता है जब रुपये की डिमांड करनी होती है। अमेरिका का फेडरल बैंक आता है वो डॉलर खरीदने लगता है। अर्थात जो जो देश अब प्रबंधित तीर्ति की ओर मुड़ रहे हैं वो क्या कर रहे हैं, वो उनका केंद्रीय बैंक जा रहा है।
और मुद्रा की खरीद बिक्री कर रहा है, जो हिसाब रह रहा है, मांग घटानी या बढ़ानी है उस हिसाब से खरीद बिक्री कर रहा है। तो यह है प्रबंधित तृतीय व्यवस्था। तो आपने समझा भुगतान संतुलन, आपने समझा एक्सचेंज रेट, और यही आकर के बारहवीं की मैक्रो इकोनॉमी खत्म होती है, बारहवीं का समष्टि अर्थशास्त्र खत्म होता है। लेकिन इसके बाद एक चैप्टर है इकोनॉमी की किताब के पीछे इस पूरी इकोनॉमी की शब्दावलियां दी गई हैं, तो उनमें से कुछ शब्दावलियों को मैं आपको पढ़ाऊंगा, क्योंकि मैंने देखा है कभी-कभी एग्जामों में उन शब्दावलियों से भी सवाल बनते हैं। तो चैप्टर तो खत्म हो गए, लेकिन समष्टि अर्थशास्त्र की किताब के पीछे कुछ शब्दावलियां दी गई हैं और मैं पढ़ा तो मुझे वो शब्दावलियों में कुछ काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रही, और मैंने देखा कि कई एग्जाम में उन शब्दावलियों से सवाल भी पूछा गया है। तो किताब खत्म होती है, इसी किताब का एक परिशिष्ट है महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ, उसको हम अगली क्लास में कराएंगे। उसके बाद हम टेक्स्ट बुक की ओर यात्रा करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा लगे तो ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।